Hey everyone, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. मैं हूं शिप्रा तिवारी और यहाँ पर आपको बिल्कुल फ्री एजुकेशन प्रोवाइड कराया जाता है बच्चों, ताकि आप अपने लाइफ में बहुत अच्छा कुछ कर सकें। सो, आज की कहानी जो मुझे सुनानी आप सुनेंगे अपनी शिप्रा मैम की जबानी मेरे बच्चों। और 12th क्लास वाले स्टूडेंट्स के लिए आज हम जो पढ़ने वाले हैं वो है हमारा female reproductive system. Last class में हम लोगों ने मेल Reproductive System कंप्लीट किया था, जिसमें मैंने आपको बताया कि मेल Reproductive System में कौन सी ग्लैंड्स होती हैं, कौन सी डक्ट्स होती हैं और कौन-कौन से पार्ट होते हैं। It means to say that मैंने आपको बताया कि मेल Reproductive System में दो पार्ट होते हैं, एक होता है नेसेसरी और एक होता है accessory reproductive part. Accessory reproductive system में हम वो सारे पार्ट्स पढ़ते हैं जो नेसेसरी को हेल्प करते हैं, और प्राइमरी सेक्सुअल ऑर्गन और नेसेसरी सेक्सुअल ऑर्गन में हमने टेस्टिस को पढ़ा, उसके पूरे डिटेल स्ट्रक्चर्स पढ़े, क्या कहानी होती है, कौन से डिफेक्ट्स हो सकते हैं, किस तरीके से कौन सी पॉपुलेशन कंट्रोल करने के लिए कौन सा मेथड अपना सकते हैं, क्या होता है क्रिप्टोऑर्किडिज्म, क्या होता है वेसेक्टोमी, ये सारी चीजें हमने लास्ट क्लास में डिस्कस की। I hope you learn and enjoyed the session. आप उन लेक्चर्स को बार-बार देखो। वो जो मेल Reproductive System है वो मैंने दो लेक्चर में कंप्लीट किया है और एक एक लाइन, एक एक शब्द, एक एक अक्षर मैंने आपको पढ़ाया है, उसके बाहर से आपको क्वेश्चन नहीं आएगा और अगर कुछ आएगा तो वो भी मैं आपसे डिस्कस करूंगी in the MCQ sessions. So let's start with the female reproductive system. और इसको पढ़ाने से पहले एक नोट ये है कि लोगों को ये लगता है कि फीमेल है तो आसान होगा, तो ऐसा नहीं है, क्योंकि मेल के साथ ऐसा होता है कि मेल Reproductive System में जो चेंजेस होते हैं वो बहुत ज्यादा दिखाई नहीं देते। भैया टेस्टोस्टेरोन एक हार्मोन है, वही हार्मोन स्पर्म बनाने का, फॉर्मेशन करने का काम करता रहेगा, करता रहेगा, कोई टेंशन नहीं, कोई परेशानी नहीं। पर if we talk about the female, अगर मैं किसकी बात करूं, फीमेल की बात करूं, तो फीमेल में हमें बहुत सारे केमिकल चेंजेस देखने को मिलते हैं, क्योंकि फीमेल की जो बॉडी होती है उसमें बहुत सारे हार्मोन्स का एक्शन होता है। आपको मैं एक बात बताऊं, फीमेल के Reproductive System में from the birth to the puberty, from the puberty to the menopause तक कुछ ना कुछ चेंजेस चलते ही रहते हैं। फीमेल की बॉडी में बहुत सारे हार्मोनल लोचे होते हैं, इसलिए अगर किसी हार्मोन की ज्यादा या अधिकता या किसी हार्मोन की कमी हो जाए तो फीमेल को बहुत सारे डिफिकल्टी से गुजरना पड़ता है। फीमेल को पीरियोडिक चेंजेस से गुजरना पड़ता है, इसलिए हार्मोनल इंबैलेंस होने के चांसेस ज्यादा होते हैं। Female reproductive system comparatively male से थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, पर आपको घबराना नहीं है क्योंकि आपके पास है आपकी माँ, वो है शिप्रा मैम। सो आपको आज मैं पढ़ाने वाली हूँ Female Reproductive System. जैसा कि मेल में मैंने आपको पढ़ाया था कि we have two parts in the male reproductive system, one is the necessary part and one is the necessary part and one is the accessory part. या एक होता है प्राइमरी सेक्सुअल ऑर्गन्स, दूसरे होते हैं सेकेंडरी सेक्सुअल ऑर्गन्स। ऐसे ही फीमेल में भी कहानी होती है। तो चलो पहले लिस्ट बना लेते हैं, उसके बाद सारी कहानी समझते हैं। चलो शुरू करते हैं, आ जाओ।
आ जाओ, ये थोड़ी सी स्लाइड पढ़ा देती हूँ यार, तब आपको थोड़ा मजा आएगा। और आपको पता है कि थोड़ा सा मुझे ये लेबल करने में बड़ा मजा आता है, तो मैं तो आपको लेबल करके दिखा देती हूँ कि Female Reproductive System में कौन-कौन से पार्ट होते हैं। चलिए शुरू करते हैं। ये है आपका ओवरी, ठीक है। हमारे पास फीमेल में दो ओवरीज पाई जाती हैं, कौन सी कैविटी में पाई जाती हैं उसके बारे में हम अभी डिस्कस करेंगे। ये है आपका मीजोवेरियम, ठीक है, इसे हम कहते हैं मीजोवेरियम, जो कि ओवरी को यूट्रस से जोड़कर रखता है, ठीक है। This is the fallopian tube. Fallopian tube के बहुत सारे पार्ट्स हैं, उन पार्ट्स के बारे में आज के लेक्चर्स में हम डिटेल में बात करेंगे। This is the fallopian tube मेरे बच्चों, ठीक है। Now this is the ovary, ovary हो गई, फैलोपियन ट्यूब हो गया। And look at this part, this part is called as uterus. ये कौन सा पार्ट है बच्चों? यूटरस है। ये वाला पार्ट जो आपको दिखाई दे रहा है, this is the cervix, ये पार्ट है आपका सर्विक्स, ठीक है। ये पूरा पार्ट जो आपको इन्वर्टेड पियर शेप का दिख रहा है, ये है यूटरस, ये है सर्विक्स और ये है वेजाइना, ठीक है। सर्विक्स और वेजाइना को हम एक साथ कहते हैं बर्थ कैनाल, बच्चे का यहीं से जन्म होता है। डन हो गई इतनी बात, ठीक है ना, कोई टेंशन कोई परेशानी नहीं। तो हम लोगों को क्या क्या पढ़ना है आज के चैप्टर में, इस चैप्टर के इस टॉपिक में हमें क्या क्या पढ़ना है? हमें पढ़ना है सबसे पहले ओवरी या फैलोपियन ट्यूब पर, ओवरी पढ़ेंगे और ओवरी के बाद फैलोपियन ट्यूब पढ़ेंगे, फैलोपियन ट्यूब के बाद यूटेरस पढ़ेंगे, यूट्रस के बाद सर्विक्स पढ़ेंगे और सर्विक्स के बाद वेजिना पढ़ेंगे। सो, इस तरीके से हम लोग Female Reproductive ऑर्गन्स के बारे में पहले पढ़ेंगे और साथ ही साथ फिर उसके बाद हम लोग हार्मोन्स पढ़ेंगे और उसके बाद मेंस्ट्रुअल साइकिल पढ़ेंगे। हार्मोन्स का जिक्र जो है वो टाइम टू टाइम मैं करती जाऊंगी, तो जो हार्मोन को अलग से पढ़ने की जरूरत आपको नहीं पड़ेगी। So please let's get started with the Female Reproductive System. I hope this is clear to you people. Female Reproductive System, अब अपन को कैविटी बात करते हैं। सबसे पहले हम लोगों को लोकेशन की बात करना पड़ेगा। चलो आ जाओ मेरे साथ, ध्यान से देखो। Female Reproductive System क्या बोल रही हूं मैं, ये बोर्ड तो ऐसा लग रहा है मेरे मुंह पे ही गिराएगा, ठीक है। So let's start with the location. सबसे पहले हम बात कर रहे हैं बच्चों लोकेशन के बारे में। आपको ये बताना है कि Female Reproductive System कहाँ होता है, छाती में होता है क्या? बच्चे छाती से पैदा होते हैं क्या? जी नहीं। लास्ट क्लास में मैडम आपने बता दिया था कि जो छाती वाला एरिया होता है, जो चेस्ट वाला एरिया होता है, उसको हम कहते हैं थोरेसिक कैविटी, और जो पेट वाला एरिया होता है उसको हम कहते हैं पेल्विक कैविटी, ठीक है। तो ओवरी कहाँ होती है, बच्चा कहाँ होता है? पेट में होता है ना, ठीक है। देखो ये बच्चा पेट वेट में नहीं होता है, बच्चा तो यूट्रस में होता है, गर्भ में होता है, वो कहते हैं हम लोग उसको। तो जो औरत ये बोलती है मेरे पेट में बच्चे, मैं तुम्हारे बच्चे की माँ बनने वाली हूँ, तो ये बात बिल्कुल गलत है, ठीक है। बच्चा तो गर्भ में होता है, which is also called as uterus या यूट्रस, हेस्ट्रा और वोम्ब, ठीक है। सो लोकेशन की बात करूंगी तो रिप्रोडक्टिव सिस्टम जो होता है फीमेल का, वो पेल्विक रीजन में पाया जाता है। समझ आ गई बात, पेल्विक रीजन में पाया जाता है, ठीक है। उसके बाद हम लोग बात करेंगे पार्ट्स की, ठीक है। We are going to talk about the parts. हम बात करते हैं इसके पार्ट्स की, ठीक है। ही इसमें भी हमको दो पार्ट के, दो टाइप के पार्ट्स दिखाई देंगे। एक दिखाई देगा necessary part of the reproductive system. चलिए देखते हैं। One is the necessary part of the reproductive system. ध्यान से देखो, एक क्या होता है, नेसेसरी पार्ट होता है, ठीक है, और दूसरा होता है एसेसरी पार्ट, ठीक है। एक होता है एसेसरी पार्ट, ठीक है, एसेसरी पार्ट डन हो गई। एसेसरी पार्ट में ही हम दो चीजों के बारे में बात करेंगे। एक हम बात करेंगे डक्ट सिस्टम के बारे में, ठीक है। एक we are going to talk about the duct system. Duct समझता है ना तुम लोग, डक्ट का मतलब होता है कि पाइप, डक्ट का मतलब क्या होता है, पाइप। और सेकेंड थिंग जिसके बारे में हम लोग बात करेंगे वो है एक्सटर्नल जेनिटेलिया, ठीक है। किसके बारे में बात करेंगे, एक्सटर्नल जेनिटेलिया के बारे में बात करेंगे बच्चों, ठीक है। ओके डन हो गई इसकी बात। एक्सटर्नल जेनिटेलिया को हम वल्वा भी कहते हैं, ठीक है। चलो अब आगे बात करते हैं, ध्यान से देखो मेरी बात। नेसेसरी पार्ट में बेटा पूरी कहानी की हीरोइन आएगी। हीरोइन कौन है, पिक्चर में बिना हीरोइन के कैसे काम बनेगा, ग्लैमर कैसे आएगा, ठीक है। सो ओवरी जो होती है ये आपका नेसेसरी पार्ट होता है Female Reproductive System का। इसे हम प्राइमरी सेक्सुअल ऑर्गन भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं मेरे प्यारे बच्चों, इसे हम प्राइमरी सेक्सुअल ऑर्गन के नाम से भी जान सकते हैं। ओवरी मेरे बच्चों ध्यान से समझना, ओवरी जो होता है उसका डायमीटर आपको दिया गया है। अगर आप अपनी एनसीईआरटी पढ़ें और देखें, एनसीईआरटी आ जाओ, मैं बिना देरी किए पहले आपको एनसीईआरटी का Diagram, मैं साथ ही साथ एनसीईआरटी लेके चलूंगी, अलग से नहीं लेके चलूंगी, ठीक है ना। पूरा देखो रीजन कहाँ पे दिया है, पेल्विक रीजन दिया है कि नहीं दिया है, ठीक है। मेल, मेल क्यों आ गया यार, मेल क्यों आ गया, मेल नहीं चाहिए मुझे, हाँ मेल नहीं चाहिए मुझे, मुझे तो फीमेल चाहिए। टिंग टिंग टिंग, ओके now this is, देख देखो, ओके सो यहाँ पर भी इसकी लोकेशन नहीं दी हुई है, बट you should know कि पेल्विस रीजन में होता है, ठीक है। उसके बाद हमारे पास क्या क्या होता है, हमारे पास होती है ओवरीज। क्या होती है ओवरीज, जो कि नेसेसरी रिप्रोडक्टिव पार्ट है। हमारे पास होता है डक्ट सिस्टम, जिसमें सर्विक्स, वेजाइना, यूट्रस, ओविडक्ट के बारे में हम पढ़ते हैं। और उसके बाद होता है एक्सटर्नल जेनिटेलिया। डन हो गई इतनी बात। उसके बाद मैं आपको बात करूंगी, ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना मेरी बात, ओ ओ ओ ध्यान से सुनना मेरी बात, आ जाओ मेरे साथ। मैं ओवरी का आपको वो बता रही थी कि वो कितना होता है डायमीटर, जो कि लिखा होगा, ऐसा हो ही नहीं सकता कि एनसीईआरटी आपकी ओवरी के डायमीटर ना लिखी हो। चलो रे चलो, कहाँ है ओवरी बेटा, ओवरी कहाँ गई यार, ओवरी दी नहीं हुई है, चलो कोई बात नहीं, मैं बता देती हूँ। अगर ओवरी का डायमीटर हम देखें तो इसका डायमीटर होता है टू से फोर एम एम, ठीक है, समझ में आ गई बात, या सेंटीमीटर, not M M, M तो बहुत ही छोटा हो गया, सेंटीमीटर, ठीक है, सेंटीमीटर, डन, समझ आ गई इतनी बात, इसमें कोई कंफ्यूजन तो नहीं। अब ओवरी का काम क्या होता है, ध्यान से समझना।
Ovary is a heterocrine gland. Ovary एक हेटेरोक्राइन ग्लैंड होती है, ठीक है। ओवरी क्या होती है मेरे बच्चों? एक हेटेरोक्राइन ग्लैंड होती है। ओ मैडम, ओवरी हेटेरोक्राइन ग्लैंड है, ये कैसे बोल सकती हो आप? ओवरी दो चीजों, दो काम करती है। हेटेरोक्राइन ग्लैंड का मतलब ये है कि ये कोई चीज ऐसी बनाती है जो आ, आ, या मैं ये कह सकती हूँ ये कोई तो ऐसी चीज बनाती है जो डक्ट के थ्रू पास होती है। तो ये क्या बनाती है? पहला तो ये बनाती है ओवा। ये इसका कैसा पार्ट हो गया? एक्सोक्राइन पार्ट, ठीक है। मतलब ये अब क्या करती है? एक्सोक्राइन पार्ट हो गया, ठीक है, एक्सोक्राइन पार्ट, ठीक। या हेटेरोक्राइन ग्लैंड मत लिखो, ऐसा ग्लैंड मत लिखो इसको, ये ऐसा लिख सकते हैं हम लोग कि ओवरी दो काम करती है। ये this is not the good sentence. हम ये लिख सकते हैं कि ओवरी के टू वर्क्स हैं, ठीक है। कितने काम हैं? दो वर्क काम है। एक ये काम क्या करती है, एक ये काम क्या करती है, एक काम इसका होता है हार्मोन बनाना और दूसरा इसका काम होता है ओवा बनाना, ठीक है। दूसरा इसका काम क्या है? ओवा बनाना। हार्मोन में बच्चों ये बहुत सारे हार्मोन बनाती है, वो मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। ओवा बनाने की प्रोसेस को हम कहते हैं ऊजेनेसिस। क्या कहते हैं? ऊजेनेसिस, ठीक है। ये हार्मोन जो निकालती है ये बॉडी में सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक्स के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है, ठीक है। किस चीज के लिए? सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। समझ आ गई बात? सो ओवरी, ओवा, ओवरी जो होती है ये ओवा बनाने का काम करती है बाय the oogenesis. जैसे स्पर्मेटोजेनेसिस के थ्रू हम स्पर्म बनाते हैं, वैसे ही ऊजेनेसिस के थ्रू हम ओवा बनाते हैं। और साथ ही साथ जो ओवरी होती है वो हार्मोन का सिक्रीशन करती है, जैसे कि प्रोजेस्टेरॉन, ईस्ट्रोजन, रिलैक्सिन, इनिबिन, बहुत सारे हार्मोन जिससे बॉडी में सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक्स डेवलप होते हैं। अब अगली बात करते हैं हम लोग डक्ट सिस्टम के बारे में। अब यहाँ तो जगह नहीं है बट चलो मैं यही लिख देती हूँ, ध्यान से देखो। डक्ट सिस्टम में हमने क्या क्या पढ़ना है, कौन कौन सी डक्ट होती है हमारे पास, आइए देखते हैं। तो हमें पढ़ना है फेलोपियन ट्यूब। इसमें क्या पढ़ना है? इसमें हमें फेलोपियन ट्यूब। फेलोपियन ट्यूब के बाद हम लोग इसमें क्या पढ़ेंगे बोलिए? फेलोपियन ट्यूब के बाद हम इसमें पढ़ेंगे यूटरस। यूटरस के बाद हम इसमें पढ़ेंगे सर्विक्स, ठीक है। और सर्विक्स के बाद हम इसमें पढ़ाएंगे पढ़ेंगे वेजिना, ठीक है। और हम पढ़ेंगे वल्वा, इसमें पढ़ेंगे हम वल्वा। डन हो गई इतनी बात। तो इतना सारा पार्ट हमें Female Reproductive System में कर, करना है। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। चलो बच्चों आगे पढ़ना शुरू करते हैं अपन। इसके लिए छोटा सा एक Diagram बना लें, थोड़ी स्लाइड्स देख लेते हैं, उसके बाद will start with the diagram. चलो तो हम लोगों को बेसिकली इसमें सब कुछ पढ़ना है। इसको इसमें हमने पूरा डक्ट सिस्टम पढ़ना है, इनकी पूरी ग्लैंड्स पढ़नी है, इसमें हमने पढ़ना है पूरा क्या कहते हैं पूरा एक्सटर्नल जेनिटेलिया के स्ट्रक्चर्स पढ़ने हैं, हमें ओवरी का स्ट्रक्चर पढ़ना है, ठीक है। चलो बच्चों आज आप शुरू करते हैं। आओ आओ तेज से बोलो, जय माता दी। शुरू करते हैं। आओ, कहाँ गया यार? टिंग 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 टिंग। ओके, Female Reproductive System का लोकेशन आपको पता होना चाहिए। कभी भी NEET में ये सवाल, और ऑब्वियसली यार ह्यूमन फिजियोलॉजी के बारे में पढ़ रहे हो, you should know the location of the organ. अगर आपको लोकेशन नहीं पता है बेटा, फिर जीवन जो है आपका खराब है, है ना। सो, आपको ऑर्गन का लोकेशन पता होना चाहिए। पेल्विक रीजन में ओ जो है Female Reproductive System प्रेजेंट होता है।
Female reproductive system में क्या क्या होना चाहिए बताइए मुझे, क्या भी मैं आपको बता चुकी हूँ। Female Reproductive System में पहले हम लोग स्ट्रक्चर्स के बारे में बात करते हैं, कौन से पेयर्ड हैं कौन से अनपेयर्ड हैं। ओवरी कितनी, ओवरी क्या है बच्चों, ओवरी पेयर्ड स्ट्रक्चर है, दो होती हैं आपके ओवरी, ठीक है। उसके बाद फेलोपियन ट्यूब जिसको हम ओविडक्ट कहते हैं, ये भी पेयर्ड स्ट्रक्चर है, पीपी लिख दे रही हूं मैं। यूट्रस आपके पास सिंगल है, एस लिख रही हूं मैं। सर्विक्स भी आपके पास सिंगल है, एस लिख रही हूं, और वेजाइना भी आपके पास सिंगल है, एस लिख रही हूं। तो आपको ये समझ में आया कि Female Reproductive System में कौन से पार्ट पेयर्ड हैं और कौन से पार्ट सिंगल या अनपेयर्ड होते हैं। आई बात समझ में? So pair of ovaries along with a pair of oviduct, ठीक है। ओविडक्ट में आपको स्ट्रक्चर समझा रही हूँ, घबराना नहीं है अपने को बिल्कुल भी। Uterus, cervix, vagina and the external genitalia. लोग वेजाइना को ही एक्सटर्नल जेनिटेलिया समझ लेते हैं, पर ऐसा नहीं होता। एक्सटर्नल जेनिटेलिया वेजाइना के आसपास पाए जाने वाले वो स्ट्रक्चर्स होते हैं जो कि उन्हें प्रोटेक्शन, सिक्रीशन और सपोर्ट देने का काम करते हैं, ठीक है। These part system along with a pair of mammary glands integrated structurally and functionally. इसके साथ आपको एक ग्लैंड भी पढ़नी है Female Reproductive System में, और उस ग्लैंड का नाम होता है मैमेरी ग्लैंड। तो मैडम क्या फीमेल में और कोई ग्लैंड नहीं पाई जाती है? ध्यान से देखो, आपको एक ग्लैंड भी इसके साथ पढ़नी है, वो है मेमरी ग्लैंड बच्चों। तो आपके मन में ये सवाल आना चाहिए कि क्या फीमेल में सिर्फ मेमरी ग्लैंड होती है? तो जी नहीं, जी नहीं बच्चों। ग्लैंड में आपको मैं बता दूं कि ग्लैंड में सबसे भयंकर वाली जो ग्लैंड है, ध्यान से देखो, सबसे भयंकर वाली जो ग्लैंड है वो तो ओवरी ही हो गई, ठीक है, वो तो ओवरी ही हो गई। ओवरी कौन कौन से हार्मोन निकालती है, ध्यान से देखते जाओ मेरी बात, नहीं तो काम गड़बड़ हो जाएगा। ओवरी जो होता है इसका नेचर हेटेरोक्राइन होता है। क्या होता है ये मैंने आपको बताया, हेटेरोक्राइन होता है। थोड़ा गंदा लिख दिया मैंने। सो, ओवरी का नेचर होता है बच्चों हेटेरोक्राइन। हेटेरोक्राइन नेचर में जो एंडोक्राइन नेचर होता है वो क्या होता है, जो एंडोक्राइन नेचर है वो निकालता है हार्मोन, और जो एक्सोक्राइन इसका नेचर है, एक्सोक्राइन का मतलब समझ गए, एक्सोक्राइन मतलब सीधे लोकेशन पे पहुंचो, एक्सोक्राइन नेचर में ये निकालते हैं ओवा, ठीक है। जैसे कि अगर आप स्ट्रक्चर देखो तो ओवरी जो है यहाँ से अपना ओवा खिसका कर यहाँ भेज रही है, देखो जेआईएफ देखो इसका जिफ देखो क्या बोल रही है, ओवरी जो है वो अपना ओवा फेंक कर फेलोपियन ट्यूब को दे रही है। तो एक्सोक्राइन नेचर क्या हो गया आप, वो आपके ओवरी का कि वो ओवा देती, पर इसी के साथ वो बहुत सारे हार्मोन्स भी निकालती है। मैडम इसके बारे में थोड़ा सा डिस्कशन करते हैं हम लोग कि वो कौन कौन सा हार्मोन निकालती है। कहाँ पे लिखूं यार, यहीं पे लिख देती हूँ। ओवरी के द्वारा निकलने वाले हार्मोन, यहाँ लिखना चाहिए था पर यहाँ पे लिख रही हूँ, ठीक है, ठीक है, वहां पे जगह नहीं है तो मैं यहाँ पे लिख रही हूँ, ध्यान से देखना। ओवरी कौन कौन से हार्मोन निकालती है बच्चों? ओवरी हार्मोन निकालती है सबसे पहला प्रोजेस्टेरॉन, ठीक है, प्रोजेस्टेरॉन। और एक बात मेरे प्यारे बच्चे हमेशा याद रखेंगे कि मेल और Female Reproductive System से निकलने वाले जितने भी हार्मोन होते हैं वो स्टीरॉइड नेचर के होते हैं मैक्सिमम, ठीक है। जितने भी हार्मोन मेल और Female Reproductive System से निकल रहे हैं वो ज्यादातर स्टीरॉइड नेचर के होते हैं। स्टीरॉइड का मतलब क्या होता है? फैट नेचर के होते हैं। सबसे सो, सबसे पहला जो हार्मोन ओवरी का हम पढ़ रहे हैं वो है प्रोजेस्टेरॉन। डिटेल में बाद में करेंगे, जहां जहां जैसे जैसी जरूरत पड़ती जाएगी वैसे वैसे हम काम करते रहेंगे। फीमेल में प्रेगनेंसी को मेंटेन करने के लिए, फीमेल में प्रेगनेंसी को मेंटेन करने के लिए हमें प्रोजेस्टेरॉन की जरूरत होती है। फीमेल में प्रोजेस्टेरॉन के कम होने की वजह से बेबी का एबॉर्शन हो जाता है। इसलिए फीमेल में अगर ऐसा जैसे पहले मंथ से ही बेबी की सोनोग्राफी कर ली लगती है, वेजाइनल सोनोग्राफी करते हैं हम लोग, सो, पहले ही बेबी को दे, देख लिया जाता है कि इम्प्लांटेशन जो है वो सही हुआ है कि नहीं हुआ है। अगर ऐसा लगता है जैसे कि बहुत सारी फीमेल्स जो होती हैं वो फर्स्ट मंथ ऑफ प्रेगनेंसी में, सेकंड मंथ ऑफ प्रेगनेंसी में, थर्ड मंथ ऑफ प्रेगनेंसी के आसपास ब्लीड महसूस करने लगती हैं। हालांकि ये ब्लीड थोड़ा बहुत हो तो चलता है, पर एक्सटेंसिव ब्लीडिंग होने पर डॉक्टर को ये समझ में आता है कि हो सकता है कि बच्चे का इम्प्लांटेशन बहुत स्ट्रांगली ना हुआ हो, क्योंकि बॉडी में प्रोजेस्टेरॉन की कमी है। बॉडी में प्रोजेस्टेरॉन की कमी होने की वजह से जो बच्चा है वो गर्भ से निकलना शुरू हो जाता है। ऐसी कहानी में जो माँ होती है, अगर प्रोजेस्टेरॉन की बहुत ज़्यादा कमी है, क्योंकि बहुत सारे टेस्ट भी हम करते हैं, तो अगर प्रोजेस्टेरॉन की बहुत ज़्यादा कमी होती है तो फिर माँ को प्रोजेस्टेरॉन के इंजेक्शंस या टैबलेट दी जाती हैं ताकि बच्चा नौ महीने तक उस गर्भ में फंसा रहे। बोला ठीक है ना, समझ में आई बात? तो प्रेगनेंसी मेंटेन करता है प्रोजेस्टेरॉन। दूसरा होता है ईस्ट्रोजन, ठीक है। ईस्ट्रोजन बच्चों देखो, ईस्ट्रोजन के क्या काम होते हैं? ईस्ट्रोजन का सबसे पहला काम होता है, सबसे पहला क्या, one of the most important काम है ये है कि ये सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक्स को डेवलप करता है, ठीक है। किसको डेवलप करता है? सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स को डेवलप करता है। फीमेल्स में सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं बताइए मुझे। फीमेल्स में सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं पेल्विक गर्डल का चौड़ा होना, आवाज का आ करके बोलना। मतलब मैंने बहुत सारी फीमेल्स को देखा है कि जब वो छोटी रहती है तो उनकी आवाज थोड़ी मोटी रहती है, पर जब वो बड़ी हो जाती हैं तो उनकी आवाज पतली हो जाती है। तो मैडम आपकी आवाज तो पतली है नहीं, तो बेटा मेरे ऊपर नहीं जाना है आपको, क्योंकि मैं पूरे वैसे भी मैं तो बहुत तेज करती हूँ तो मेरी भी इंटेंसिटी ऐसी ही हो जाती है। तो मैं एक्चुअली बहुत ज्यादा बोलती हूँ, और जब बहुत ज्यादा बोलते हैं तो वोकल कॉर्ड्स पे प्रेशर पड़ता है तो आवाज मोटी हो जाती है। पर आप बहुत ज्यादा इंटेंसिटी से जब मैं बोलती हूँ आ, जब मैं चिल्लाती हूँ तो इसका मतलब क्या, आवाज पतली हो जाती है। तो पतली आवाज का मतलब ये है कि यू आर द फीमेल. खैर वो एक, एक क्राइटेरिया नहीं, पर हम ये मानते हैं कि जब एस्ट्रोजन बॉडी में निकलने लगता है तो आवाज पतली हो जाती है, तो जो हाई इंटेंसिटी वॉइस होती है, हाई पिच वॉइस फीमेल की मानी जाती है, ठीक है। सो सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक्स में ये हुआ स्वेटिंग आना, मेमोरी ग्लैंड का डेवलप होना, ठीक है, लिबिडो की इच्छा होनी, डिजायर ऑफ सेक्स, उसके बाद मेंस्ट्रुअल साइकिल का स्टार्ट होना, बॉडी में प्यूबिक हेयर, एक्सटर्नल जेनिटेलिया में हेयर की ग्रोथ होना, ये सारी चीजें होते हैं। साथ ही साथ ईस्ट्रोजन जो है वो क्या कराता है, लिपोजेनेसिस। ईस्ट्रोजन और क्या कराता है बच्चों, लिपोजेनेसिस कराता है। लिपोजेनेसिस का मतलब होता है डिपोजिशन ऑफ फैट, ठीक है। क्या होता है लिपोजेनेसिस का मतलब? Deposition of fat. Deposition of fat कहाँ कहाँ होता है बताओ? जो फीमेल होती है उनकी कमर ऑब्वियसली चौड़ी होती ही है, तो इन द बुटक्स, ठीक है, बटक्स वाले एरिया में होता है, स्पेलिंग चेक कर लेना, और in the mammary gland, MG लिख देती हूँ, ठीक है, यहाँ पर आपका फैट डेवलप, फैट डिपोजिशन होने लगता है। थर्ड जो हार्मोन हम पढ़ेंगे वो है रिलैक्सिन, ठीक है। थर्ड जो हम लोग पढ़ रहे हैं वो है हार्मोन रिलैक्सिन। रिलैक्सिन क्या करता है, देखो जब बच्चे को हम गर्भ में रखते हैं, होता क्या है कि जब भी बच्चे को गर्भ में रखा जाता है तो आपने देखा होगा कि जो पेल्विक गर्डल में जब आपको बोन पढ़ाया था तो ये दो पेल्विक बोन्स होती हैं, थोड़ा अच्छा से बनाऊंगी मैं, ठीक है। ये दो जो है आपकी पेल्विक बोन्स होती हैं, ये पढ़ाया था मैंने आपको। और ये पेल्विक बोन्स जो होती हैं वो आपस में इस एरिया पे जुड़ी रहती हैं, और ये एरिया ये, और इस एरिया को हम कहते हैं प्यूबिक सिम्फाइसिस, ठीक है। इस एरिया को हम क्या कहते हैं, प्यूबिक सिम्फाइसिस। अब होता क्या है कि बच्चे को भैया ऑब्वियसली बच्चा जब पेट में आएगा तो जो है पेल्विक यूट्रस को बड़ा होना पड़ेगा। यूट्रस को बड़ा होने पर जो आपकी पेल्विक गर्डल होती है उसको थोड़ा सा फैलना पड़ता है। पेल्विक गर्डल मतलब कमर की हड्डियां। तो ये जो प्यूबिक जो बोन होती है, this is the pubic bone, इस प्यूबिक बोन को यहाँ से थोड़ा सा ऐसा खिसकना पड़ता है। तो यहाँ पर एक हार्मोन का एक्शन होता है जिसे कहते हैं रिलैक्सिन। तो जैसे ही बच्चा पेट में आता है तो आपकी ओवरी रिलैक्सिन नाम का हार्मोन निकालने लगती है, और पेट मतलब यूट्रस, ओके, रिलैक्सिन निकालने लगती है। और ये जो जोड़ होता है दो प्यूबिक बोन्स का, इलियम इस्चियम प्यूबिस बोन का, वो धीरे धीरे जो है लूज होने लगता है ताकि यूट्रस को बड़ा करें और बच्चे को एकोमोडेट कर सकें, ठीक है। समझ में आई बात? तो ये रिलैक्सिन क्या करता है, टू रिलैक्स द, रिलैक्सिंग किसी को रिलैक्स करेगा, to relax the, to relax the pubic symphysis, pubic symphysis. और ये क्या करता है, ध्यान से सुनो, प्यूबिक सिम्फाइसिस, ओके। और ये क्या करता है, ध्यान सुनो, ये वेजाइना को भी रिलैक्स करता है at the time of delivery, ठीक है। वेजाइना रिलैक्सेशन भी करता है। कब रिलैक्सेशन, ध्यान से देखना, कब रिलैक्स करता है, at the time of delivery. बच्चे के डिलीवरी के दौरान ये वेजाइना को रिलैक्स करने का काम कर देता है। डन हो गई बात। उसके बाद एक और हार्मोन मैं आपको पढ़वा रही हूं, वो है इनिबिन, ठीक है, वो है बच्चों इनिबिन। मेल में भी हमने इनिबिन जैसा एक हार्मोन पढ़ा था, यहां पर भी एक हार्मोन हम पढ़ रहे हैं इनिबिन। इनिबिन जो होता है it suppresses the male character into the female, ठीक है। ये क्या करता है बच्चों, ये सप्रेस करता है, क्या, suppresses the male character, male character in the female. समझ में आई बात? मेल में फीमेल के कैरेक्टर को क्या करता है, सप्रेस करता है। सो ये हार्मोन्स हैं आपके कौन से, ओवरी से निकलने वाले, ठीक है। उसके बाद आपके पास एक और ग्लैंड है जो कि एक एक्सोक्राइन ग्लैंड होती है बच्चों, ठीक है, it is not the endocrine gland, वो है किसी और कलर से लिखूंगी मैं, ठीक है। सो ओवरी जो है वो कैसे होती है, एंडोक्राइन नेचर की होती है, ठीक है, वो आपने देखा कौन कौन से हार्मोन निकालते हैं। नेक्स्ट जो नंबर टू ग्लैंड आप फीमेल बॉडी पर है वो है मैमेरी ग्लैंड। अभी मुझे एक और ग्लैंड बताना है, मेमोरी ग्लैंड जो होती है ये कैसी ग्लैंड है बच्चों, अब यहाँ पे जगह ही नहीं बची है, ठीक है, ये समझ गए ना। उसके बाद यहाँ पे इस पेज पे लिख रही हूं मैं, दो और ग्लैंड्स के बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं बच्चों, ध्यान से देखना। ये वाला हो गया ना आपका, ये वाला लिख लिया ना आपने सबने, पूरा हो गया, डन। ये अभी हम लोग जैसे जैसे पार्ट आते जाएंगे हार्मोन्स के, हम इनकी डिटेल भी बात करते जाएंगे। उसके बाद मैं बात कर रही हूँ, ध्यान से देखो, इधर इधर आओ, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट पेज में हम ग्लैंड और कौन सी बात कर रहे हैं, एक ग्लैंड हम बात कर रहे हैं आपकी first gland which is the mammary gland, ठीक है। पहली ग्लैंड कौन सी है बच्चों, मैमरी ग्लैंड, ठीक है। मेमरी ग्लैंड जो होती है it is a type of exocrine gland, ठीक है। मेमरी ग्लैंड कैसी ग्लैंड है, एक्सोक्राइन ग्लैंड है। Exocrine gland I don't think so कि आपको बताने की जरूरत है, आप 12th क्लास के बच्चे हैं, इतनी बातें तो आपको पता होनी चाहिए कि बॉडी में दो प्रकार की ग्लैंड्स होती हैं, एक होती है एंडोक्राइन ग्लैंड, एक होती है एक्सोक्राइन ग्लैंड। एंडोक्राइन ग्लैंड वो ग्लैंड होती हैं जो कि अपना सिक्रीशन ब्लड के माध्यम से बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स में पहुंचाते हैं, जैसे प्रोजेस्टेरॉन हो गया, ईस्ट्रोजन हो गए, ये सारे जो हार्मोन्स होते हैं ये एंडोक्राइन फंक्शन के होते हैं और ब्लड के माध्यम से जाते हैं, ठीक है। पर एक्सोक्राइन ग्लैंड कौन सी ग्लैंड होती है, व्हाट इज एक्सोक्राइन ग्लैंड, आइए देखते हैं। व्हाट इज मेरे बच्चों एक्सोक्राइन ग्लैंड। एक्सोक्राइन ग्लैंड वो वो होती हैं जो अपना सिक्रीशन किसी डक्ट के माध्यम से किसी पर्टिकुलर पार्ट में भेजती हैं, ठीक है। जैसे we have so many types of exocrine glands like pancreas हो गया, लाइक मेमरी ग्लैंड्स हो गई, सलाइवरी ग्लैंड्स हो गई, they all are exocrine glands. ये अपना सिक्रीशन किसी पाइप के माध्यम से उसी जगह पर भेजती हैं जहां पर उनकी जरूरत होती है। जैसे कि जो एक्सोक्राइन ग्लैंड मेमरी ग्लैंड होती है वो डक्ट के माध्यम से मिल्क को बाहर निकालती है ताकि बच्चा उससे न्यूट्रिशन ले सके। डन हो गई है इतनी बात। अब हम लोग जो है प्योरली घुस रहे हैं Female Reproductive System में, ठीक है। चलिए तो फीमेल एक बार फिर से लिखूंगी, Female Reproductive पूरा नहीं लिखना चाहती आज, ठीक है। Female Reproductive System के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं, ठीक है। Female Reproductive System, अरे यार कभी कभी बहुत गड़बड़ होती है। Female Reproductive System ध्यान से देखिए कौन कौन से पार्ट हमें पढ़ने हैं, ये हम पहले ही लिख चुके हैं। हम लोग एक एक करके शुरू करते हैं, ठीक है। सबसे पहले we need to learn about the ovary. Ovary के बाद हम लोग पढ़ेंगे इनके accessory part of the reproductive system. Accessory reproductive system, ARS का मतलब वही है। एसेसरी में मैं आपको सबसे पहले डील करवाऊंगी किसके साथ, फैलोपियन ट्यूब के साथ, ठीक है। पहले मैं आपको पढ़ाऊंगी फैलोपियन ट्यूब, ठीक है। फैलोपियन ट्यूब पढ़ाने के बाद मैं आपको पढ़ाऊंगी यूट्रस के बारे में, ठीक है। यूटेरस को पढ़ाने के बाद मैं आपको पढ़ाऊंगी सर्विक्स के बारे में, ठीक है, सर्विक्स के बारे में। उसके बाद मैं आपको पढ़ाऊंगी वेजिना के बारे में, ठीक है। और उसके बाद हम बात करेंगे एक्सटर्नल जेनिटेलिया के बारे में, ठीक है। अब जितना कोशिश करती हूँ कि इस लेक्चर में कवर करने की, ठीक है, एक्सटर्नल जेनिटेलिया के बारे में, ठीक है। एक्सटर्नल जेनिटेलिया को हम वल्वा भी या फ्यूडनकल भी कहते हैं, ठीक है।
वल्वा, ठीक है, ये हम पढ़ने वाले हैं। So let's start with the ovary. चलिए शुरू करते हैं। ओवरी, ओवरी को हिंदी में हम कहते हैं अंडाशय, ठीक है। We have, uh, the dimension in the NCERT. आपके एनसीईआरटी में डायमेंशन दिया हुआ है ओवरी का, उस डायमेंशन को हमको याद रखना है, ठीक है, बिना उस डायमेंशन के काम नहीं बनेगा। ओके, ओवरी का डायमेंशन हमें एनसीईआरटी में दिया है टू टू फोर सेंटीमीटर, जो कि हमें पता होना चाहिए। टेस्टिस का डायमेंशन क्या दिया हुआ है, टेस्टिस का डायमेंशन हम देखते हैं। टेस्टिस का डायमेंशन दिया हुआ है दो तीन चार पाँच। सो दो तीन ये होता है, दो तीन सेंटीमीटर, और चार पाँच ये होता है। तो ऐसे आप टेस्टिस का भी याद रख सकते हैं। तो डायमेंशन हमारी ओवरी की दी है, करेक्ट, अ, जो डायमेंशन है वो, जैसे मान लो ये ओवरी है ना यार, तो ये इसका ये, ये डायमेंशन जो है ये दिया हुआ है ओवरी का आपके एनसीईआरटी में। डन हो गई इतनी बात, इसमें कोई कंफ्यूजन तो नहीं है। अब ओवरी ये कहानी तामझाम पढ़ने के लिए हमको एक डायग्राम बनाना पड़ेगा, बिना डायग्राम के काम नहीं बनेगा, ठीक है। तो डायमेंशन आपको क्लियर हो गई, टेस्टिस का डायमेंशन क्लियर हो गया, ओवरी का डायमेंशन क्लियर हो गया, ठीक है। ओवरी में दोनों दी है, लंबाई चौड़ाई, पर इसमें सिर्फ चौड़ाई दी है। इसके लिए we need to draw the diagram, ठीक है। बिना डायग्राम के काम नहीं बनेगा, सारे डायग्राम के पार्ट्स को हमें लेबल तो करना ही पड़ेगा, बनाना ही पड़ेगा। चलो देखते हैं, मैं कोशिश करती हूँ, I am not very good at it but I am trying so, ठीक है। सो, ओवरी जो होती है, ये ओवरी नहीं, एक्चुअली हम पूरे एक Female Reproductive System का डायग्राम बना रहे हैं, ठीक है। Female Reproductive System में बहुत सारे पार्ट पाए जाते हैं, ठीक है, बहुत सारे पार्ट पाए जाते हैं। Now listen to me very carefully, मैं बहुत, मैं बता रही हूँ इसको बनाने में बहुत ज्यादा सुंदर तो नहीं बना पाऊंगी, पर हाँ मैं ऐसा बना दूंगी कि आपको समझ में आ जाए और आप जो है ये कहानी कर सकें, ठीक है। चलो बच्चों शुरू कर रहे हैं अपन। ये हम बना रहे हैं Female Reproductive System का एक diagram. I am trying so, ठीक है, ट्राई करते रहो मैडम, कभी ना कभी तो बन ही जाएगा आपको, है ना। क्यों, क्या कहना है तुम्हारा? ओ ये देखो, यहाँ पर मैं थोड़ा सा नहीं बना पाती हूँ। ओह no, it is not inverted pear shape structure, ठीक है, अभी ठीक है, okay. Now listen to me very carefully, क्या कह रही हूं मैं अभी, अपने को ये मतलब है कि डायग्राम आपको एक्सप्लेन अच्छे से होना चाहिए। नाउ सबसे पहले यहां पर हम देखते हैं कि हमारे पास दो रेड कलर से बनाती हूँ ताकि आपको विजिबल हो, ठीक है। हमारे पास फीमेल में दो आलमंड शेप की ऐसे ओवरीज पाई जाती हैं। फीमेल का रिप्रोडक्टिव सिस्टम का हम लोकेशन तो सीख ही गए हैं कहाँ पर है, लोअर एब्डोमेन में, ठीक है। एब्डोमेन के नीचे वाले एरिया को हम पेल्विक रीजन कहते हैं। पेल्विक रीजन में Female Reproductive System प्रेजेंट होता है। एब्डोमेन मतलब पेट वाला एरिया, ये वाला एरिया एब्डोमेन होता है, दिख रही हूँ मैं, ये वाला एरिया एब्डोमेन होता है, ये वाला एरिया थोरेक्स होता है, और एब्डोमेन के नीचे जो area, this is abdomen, abdomen के नीचे जो थोरेक्स एरिया होता है वहां पर Female Reproductive System प्रेजेंट होता है। वी हैव आलमंड शेप की ओवरी, ठीक है, टू ओवरीज होती है, पेयर्ड स्ट्रक्चर होता है ओवरी का, ठीक है।
अब ध्यान से समझना, ओवरी जो होती है वो आपके एब्डोमिनल कैविटी से जुड़ी रहती है बाय द मीसोवेरियम, पढ़ेंगे उसके बारे में, समझ में आई बात। इवन आपकी ओवरी जो होती है वो यूट्रस से भी जुड़ी होती है, थोड़ा पतला बना, ओह शिट शिट शिट, ठीक है। इवन आपकी ओवरी जो है वो यूट्रस से भी जुड़ी रहती है बाय द यूटेराइन लिगामेंट, समझ में आई बात। आपकी ओवरी आपके यूटेराइन लिगामेंट से भी जुड़ी हुई होती है, ठीक है। इवन एब्डोमेन से भी जुड़ी रहती है बाय द मीसोवेरियम और ओवेरियन लिगामेंट से जुड़ी रहती है बाय द यूट्रस, ठीक है। समझ आ गई बात ना। आगे बात करते हैं। सो, सबसे पहले मैं एक मोटा मोटा लेबल कर देती हूँ आपको, उसके बाद एक एक करके अपन स्ट्रक्चर पढ़ते जाएंगे। So this is the ovary, ये आपकी ओवरी है, फर्स्ट ओवरी, सेकेंड ओवरी। उसके बाद ये वाला पूरा जो पार्ट आपको दिख रहा है बच्चों, ये पूरा पार्ट आपको दिख रहा है, this is the fallopian tube. ये क्या है आपका फेलोपियन ट्यूब, ठीक है। So we have two fallopian tube, ये भी फेलोपियन ट्यूब हो गई, तो हमारे पास फेलोपियन ट्यूब पेयर्ड स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। फेलोपियन ट्यूब मेरे बच्चों कैसा स्ट्रक्चर है, this is the paired structure, okay done. So ये हो गई आपकी फेलोपियन ट्यूब, ये भी हो गई, डन। अब सबसे पहले हम फेलोपियन ट्यूब के पार्ट कर लेते हैं, उसके बाद उसकी डिटेल करेंगे। फेलोपियन ट्यूब में ये वाला जो एरिया दिखाई दे रहा है, इधर से करते हैं। फेलोपियन ट्यूब में ये जो ऐसे ऐसे फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस दिखाई दे रहे हैं, इसे हम कहते हैं फिम्ब्री। इसे हम कहते हैं बच्चों फिम्ब्री। बहुत इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है ये फिम्ब्री, वेरी इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर। ये जो ऐसे फिंगर फिंगर दिख रहे हैं, this is called as fimbriae. Now fimbriae के ऊपर ध्यान से समझना, फिम्ब्री के ऊपर आपको ऐसा एक फनल शेप का स्ट्रक्चर दिखाई देगा। ध्यान से समझना, आपको ऐसा एक फनल शेप का स्ट्रक्चर दिखाई देगा and this funnel shape structure, this structure is called as infundibulum. आई बात समझ में? सो, ये फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस जो होते हैं इनको हम कहते हैं फिम्ब्री, और इसके ऊपर एक फनल शेप का स्ट्रक्चर होगा जिसे हम कहते हैं इनफंडिबुलम। समझ आई बात? इसके ऊपर एक फनल शेप का स्ट्रक्चर होगा which is called as infundibulum. समझ में आई बात? इनफंडिबुलम, समझ में आ गई बात? कोई टेंशन कोई परेशानी यहां तक तो नहीं होनी चाहिए। नाउ अब हम बात करते हैं किसकी, अब हम बात करते हैं इस वाले पार्ट की, which is the, यहां पे लिखूं मैं, ये वाला पार्ट जो है this is called as ampulla, this is called as ampulla, ठीक है। ये कैसा हिस्सा होता है? सॉलिड हिस्सा। कैसा हिस्सा होता है? सॉलिड। हम लोगों ने बहुत सारे एम्पुला वाली चीजें पढ़ी हैं यार, ठीक है। एम्पुला ऑफ वाटर, हमने बहुत सारी एम्पुला वाली चीजें पढ़ी हुई हैं। तो कोई भी रीजन अगर सोलन होता है तो उसको हम एम्पुला के नाम से जानते हैं। इनफंडिबुलम की ये ओपनिंग जो आपको दिखाई दे रही है इसे हम कहते हैं ऑस्टियम। इसे हम क्या कहते हैं बच्चों? ऑस्टियम, जहां से एग मूव करेगा, ठीक है। ऑस्टियम हो गया, डन हो गई इतनी बात, कोई टेंशन कोई परेशानी तो नहीं है, डन हुआ। उसके बाद ये आपको एक नैरो पैसेज दिखाई दे रहा होगा, ये narrow passage, look at this, this area, this area, इस नैरो पैसेज को मेरे लल्ला हम कहते हैं इस्थमस।
क्या कहते हैं इसे हम? इस्थमस। यू नहीं होना चाहिए यहाँ पे, ठीक है, इसे हम कहते हैं इस्थमस। समझ आ गई बात? क्या बोला मैंने आपको? फेलोपियन ट्यूब आपके पास है दो, ठीक है, एक इधर हो गई, एक इधर हो गई। फेलोपियन ट्यूब जो है वो देखो ऐसे ओवरी के ऊपर ऐसे पड़ी हुई है, इस एरिया को जहां पर फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस आपको दिखाई दे रहे हैं इसे हम कहते हैं फिम्ब्री, ठीक है। उसके बाद होता है, उसके ऊपर एक फनल शेप का स्ट्रक्चर होता है जिसे कहते हैं इन्फंडिबुलम। इन्फंडिबुलम में जो ओपनिंग होती है इसे कहते हैं ऑस्टिया। उसके ऊपर जो नैरो पैसेज, उसके ऊपर जो सॉलिड हिस्सा होता है, मोटा वाला हिस्सा होता है, इसे कहते हैं हम लोग एम्पुला। एम्पुला से एक नैरो पैसेज होता है जिसे हम कहते हैं इस्थमस। डन हो गई। अभी हम इसके बारे में एक एक करके पढ़ेंगे भी, ठीक है। नाउ उसके बाद ध्यान से सुनो, we have a inverted pear shape structure, ठीक है, we have a inverted pear shape structure. यहाँ पे इन्वर्टेड पियर मतलब ऊपर से चौड़ा होगा और नीचे से पतला होगा, it is like that only. So we have a inverted pear shape structure called as uterus, ठीक है, क्या कहलाता है ये? यूट्रस, ठीक है। अब नाउ ध्यान से देखना, ये वाला जो पार्ट है यूट्रस का, इसे हम कहते हैं फंडस, ठीक है। या मैं पहले यूट्रस लिखती हूँ यहाँ पर, uterus, this is uterus, done हो गया इतना बात। यूट्रस को हम और क्या कहते हैं? हाइस्ट्रा। यूट्रस का दूसरा नाम क्या होता है बच्चों? हाइस्ट्रा, ठीक है। यूट्रस का ये वाला जो पार्ट होता है इसे हम कहते हैं fundus, it is best site for the implantation. और ये वाला जो पूरा हिस्सा होता है इसे हम कहते हैं बॉडी, ठीक है। It provide the site of the implantation, best site for the implantation. यहाँ पे best site for the implantation, this provide the best size या best accommodation for the baby, ठीक है। नाउ अगर हम बात करते हैं नीचे वाले एरिया की, ध्यान से समझना, नीचे वाला एरिया, ठीक है, नीचे वाला area, this is the cervix, ठीक है, this is the cervix, okay. So this area is called as cervix, ठीक है, this area is called as cervix. Cervix is very very important part, ये आपको पता होना चाहिए। Now cervix will open into this, ध्यान से देखो, cervix will open into this, ठीक, and this opening is called as बच्चों वेजाइना, ठीक है, this opening is called as vagina. Done हो गई इतनी बात, ठीक है। So uterus will open into the cervix, cervix will open into the vagina. Now listen to me very carefully, क्योंकि ये आपके लिए एक इंपॉर्टेंट पॉइंट हो सकता है आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। ऑस का मतलब जानते हो क्या होता है? ऑस का मतलब क्या होता है? ऑस का मतलब होता है ओपनिंग। ऑस का मतलब होता है ओपनिंग। अभी हमको ये सिर्फ मैं एक Diagram बना रही हूँ, एक एक करके हमें सारे पार्ट्स पढ़ने भी हैं। ऑस का मतलब होता है ओपनिंग। अब मैं आपको ना दो ओपनिंग्स पढ़ाने वाली हूँ। एक ओपनिंग है ये, ठीक है, एक ओपनिंग है ये, ठीक है, एंड दूसरी ओपनिंग है ये। डन। ये जो आपको ओपनिंग दिखाई दे रही है, it is called as internal os, ठीक है। ऑस का मतलब क्या होता है? ऑस का मतलब क्या होता है? ओपनिंग, ठीक है। This is the internal os. Internal os किसके किसके बीच में आपको दिखाई दे रहा है? ये हमें दिख रहा है यूट्रस और सर्विक्स के बीच में, in between the uterus, in between the uterus and cervix, ठीक है। उसके बाद अगर आप ये देखो, this is the external os. ये क्या है आपका?
एक्सटर्नल ऑस है और ये किसके बीच में होता है? In between the cervix and vagina, ठीक है, in between the cervix and vagina, ठीक है। डन हो गई बात, इतनी बात क्लियर हो गई। सो ये एक मोटा मोटा Diagram मैंने आपको समझाया। डन, ये समझ आया आपको? इसमें कोई कंफ्यूजन तो नहीं? क्या समझा आपने? आपके पास यूट्रस कितना होता है बच्चों? ये पूरा बॉडी, ये यूट्रस कितना है आपके पास? ओनली वन। आपके पास यूट्रस कितना है? वन है। ओवरी कितनी है? दो है। फेलोपियन ट्यूब कितना है? दो है। सर्विक्स कितना है? दो है। वेजिना कितना है? दो है। और एक्सटर्नल जेनिटेलिया कितना है? सॉरी, आपके पास यूट्रस कितना है? एक है। सर्विक्स एक है, वेजिना एक है और एक्सटर्नल जेनिटेलिया भी एक है। बाकी दो क्या क्या है? फेलोपियन ट्यूब और ओवरी। डन हो गई। अब हम लोग आगे की बात करते हैं, चलिए शुरू कर लेते हैं। I think इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। So this is the basic structure of your female reproductive system. तो हमने एक बेसिक स्ट्रक्चर के बारे में रीड कर लिया कि फीमेल का बेसिक स्ट्रक्चर क्या होना चाहिए। This is the female reproductive system. अब एक एक करके हम कहानी शुरू करते हैं। कहां से शुरू करें? Will start from the ovary. Ovary से शुरू कर लें, कोई टेंशन तो नहीं है ना? अभी तक कहानी मेरे बच्चों को क्लियर हो गई कि नहीं हो गई, है ना? अभी तक की कहानी क्लियर हुई कि नहीं हुई? हाँ हाँ हाँ, okay. Now let's start with the कहानी ऑफ ओवरी, ठीक है। एक स्टोरी सुनाती हूं मैं, ठीक है। ओवरी कैसा शेप होता है? Almond shape. ओवरी का शेप कैसा है बच्चों? ऑल ओ, ओ, ओ। ओवरी का शेप कैसा है? आलमंड शेप इज आलमंड, ठीक है। आलमंड शेप की होती है। डायमेंशन ऊपर लिखा हुआ है इसलिए लिख नहीं रही हूं। बादाम के आकार की होती है, बहुत ही छोटी होती है और बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है बच्चों, ठीक है। Very very important part ovary. Ovary नहीं होगी तो फीमेल के जीवन का कोई अस्तित्व नहीं है यार, ठीक है। ओवरी से ओवा का डेवलपमेंट होता है, ठीक। बहुत सारी कहानी इसमें सुनाऊंगी, पर मेंस्ट्रुअल साइकिल का डिस्क्रिप्शन हम यहाँ पे नहीं पढ़ेंगे। हम लोग को ओवरी पढ़ना है और वो आपको ध्यान से देखना। थोड़ा मैं पानी पी लूं। तो ओवरी का डायमेंशन लिख लीजिए आप लोग। हम्म, so let's start. So shape is almond. दूसरी चीज लिखते हैं, लोकेशन बताइए। लोकेशन, जिन बच्चों को ना मेरी बेहतरीन हैंडराइटिंग नहीं समझ में आती ना, कोई घबराने की जरूरत नहीं है, मैं नोट्स भी लेके आई हूँ। बताओ कहाँ होती है ओवरी? ओवरी मुंह पे होगी क्या? नहीं होगी ना। तो ओवरी जो होती है वो है आपकी एब्डोमिनल कैविटी में, ठीक है, या मैं कह सकती हूँ पेल्विक कैविटी में, ठीक है। Ovary is in the pelvic cavity, pelvic cavity, done. अब अटैचमेंट की बात करते हैं। ओवरी जो होती है वो आपके एब्डोमिनल वॉल से जुड़ी रहती है, ठीक है, जिसे हम कहते हैं मीजोवेरियम, ठीक है। सो हमें पता होना चाहिए कि ओवरी, ओवरी किससे कनेक्ट रहती है? Ovary connect with abdominal cavity. देखो ovary connected with abdominal cavity मेरे बच्चों किससे कनेक्ट रहेगी? ये कनेक्ट रहेगी एक स्ट्रक्चर से, ध्यान से समझना। ओवरी कहाँ गया स्ट्रक्चर? ओवरी कनेक्टेड रहती है एक स्ट्रक्चर से, ठीक है। एब्डोमिनल कैविटी का स्ट्रक्चर अब मैं कैसे बनाऊं, ऐसा बना सकती हूं मैं। तो ovary connected with abdominal cavity, the structure is called as mesovarium. क्या कहलाता है ये? Mesovarium. And ovary is connected with the uterus called as ovarian ligament, ठीक है। ओवेरियन नहीं, इट इज यूटेराइन लिगामेंट, ठीक है, यूटेराइन लिगामेंट।
यूटेराइन लिगामेंट, ठीक है, या लिगामेंट भी लिख सकते हो आप। तो आपको पता होना चाहिए कि ओवरी जो होती है वो यूट्रस से भी अटैच रहती है और बॉडी वॉल से भी अटैच रहती है, नहीं तो गिर जाएगी, ठीक है। सो आगे की बात करते हैं हम लोग, कहाँ गया यार, आगे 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 आ जाओ, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। सो अरे यार कहाँ पेज कहाँ गया मेरा। So it is attached with the abdominal cavity and the structure is called as mesovarium. आपके एनसीईआरटी में दिया हुआ है शायद ये, ठीक है, मीसोवेरियम, डन। और लिगामेंट से अटैच रहती है यूट्रस से। नाउ आगे की बात करते हैं हम लोग। ओवरी जो है, फंक्शन बताइए ओवरी का क्या होता है। सबसे पहले ओवरी का फंक्शन होता है दो, हम पहले ही डिस्कस कर सक-, च-, चुके हैं। ओवरी ओवा डेवलपमेंट में हेल्प करती है, ठीक है, ये हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं। ओवी ओवा डेवलपमेंट करती है और क्या निकालती है मेरे बच्चों, हार्मोन। समझ आई बात? ओवी क्या करते हैं, ओवरी क्या करेगी भैया, ओवा बनाएगी, ओवा डेवलप करेगी और हार्मोन डेवलप करेगी, पेरी पेरी, ठीक है, पेरी पेरी अपन लोग फ्रेंच फ्राइज में डाल के खाते हैं ना मैकडॉनल्ड्स के, progesterone, oestrogen, relaxin and inhibin. Done हो गई इतनी बात, तो ये ओवरी का फंक्शन हुआ। नाउ अब हम लोग बात करेंगे किसकी, चलिए अब हम बात कर रहे हैं कवरिंग ऑफ ओवरी की, ठीक है। Let's start with the covering of ovary. Ovary लिखते जा रहे हैं फटाफट से। ओवरी किन किन चीजों से कवर रहती है, देखो बच्चों, covering of ovary, covering of ovary. चलो बेटा शुरू हो जाओ कहानी। ओवरी जो है, very important thing, very very important thing, ध्यान से देखो। ओवरी का काम होता है ओवा बनाना, ठीक है। अब इस ओवरी में होती है कवर, ठीक है, क्या होता है कवर। मैं एक ओवरी का Diagram आपको बना के दिखाती हूँ ताकि मेरे बच्चों को कहानी क्लियर हो पाए, ठीक है। सो ये हो गया मीसोवेरियम, ये हो गई आपकी ओवरी, ठीक है। I think let me colour this यार, ताकि सुंदर दिखे, है ना, बहुत देर से मैंने कलर किया नहीं है, I resist my self, but अब नहीं हो पाएगा मुझसे, ठीक है। So let me make the diagram of ovary. बच्चों ध्यान से देखते जाना, नहीं तो वो समझ में नहीं आएगा, फिर बोलोगे मुझे कि समझ में नहीं आया क्या पढ़ाया, और फिर बहुत मजा तो आ, बहुत मजा तो आता ही है Reproductive System पढ़ने में, और उसके बाद कुछ पढ़ के मजा लेके भी कुछ समझ नहीं आया तो जीवन का क्या औचित्य है जीने का, कोई नहीं। चलो बेटा ध्यान से देखो, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बता रही हूँ, जो नहीं समझोगे फिर मेरे को बता बोलना मत कि मैडम आपको, मैडम हमको समझ में नहीं आता है, क्या करें। चलो बच्चों आ जाओ। अच्छा ये वाला स्ट्रक्चर हम एक बार और पढ़ेंगे जब हम मेंस्ट्रुअल साइकिल पढ़ेंगे, इसलिए बहुत सारे बच्चों को अगर कुछ कुछ कम भी समझ में आया, हालाँकि ऐसा होगा नहीं जब तक मैं हूँ, तो भी घबराने की जरूरत नहीं है। तो आलमंड शेप की हमने एक ओवरी बना ली, डन हो गई इतनी बात। नाउ ओवरी के, अ, बाहर एक सिंपल क्यूबॉइडल एपिथेलियम की लेयर पाई जाती है, जिसे हम कहते हैं जर्माइनल एपिथेलियम। बाद में जर्माइनल एपिथेलियम थीका लेयर्स बनाती हैं, ठीक है। जर्माइनल एपिथेलियम का लेयर जो काम है, जैसे बोलो जर्माइनल एपिथेलियम जर्मिनेट करेगा, तो उसका कोई काम ओवा ओवा बनाने में नहीं है मेरे बच्चों, समझ आ गई बात। जर्माइनल एपिथेलियम का काम ओवा बनाने के लिए नहीं है, वो है क्योंकि वो थीका सेल्स बनाती है, which is the supportive cells of the female reproductive system. उसके बारे में हम कहाँ पे पढ़ेंगे, जब हम मेंस्ट्रुअल साइकिल पढ़ेंगे, तो टेंशन मत लेना उसमें। सो ये जो सबसे पहली ले-, जो लेयर होती है इसे हम कहते हैं जर्माइनल एपिथेलियम, ठीक है। इसे हम क्या कहते हैं बच्चों, जर्माइनल एपिथेलियम। जर्माइनल एपिथेलियम कौन से एपिथेलियम का बना होता है, कौन से टिश्यू का, सिंपल क्यूबॉइडल एपिथेलियम, ठीक है, किससे बना होता है? Simple cuboidal epithelium. The cells are looking like cube like cells. Done हो गई। सिंपल है मतलब सिंगल लेयर होगा। सो, सबसे बाहर की जो लेयर, लेयर होती है उसे हम जर्माइनल एपिथेलियम कहते हैं और ये सिंपल क्यूबॉइडल एपिथेलियम की बनी होती है। समझ आ गई बात? डन हो गई, इसमें कोई टेंशन तो नहीं है, ठीक है। आगे बात करते हैं। अब आपकी ओवरी में वी हैव टू एरियाज, ठीक है, आपकी ओवरी में हमारे पास दो एरियाज होते हैं। ओके, इस वाले एरिया को मेरे बच्चों जो बाहर की ओर आपको दिखाई दे रहा है इसे हम कहते हैं कॉर्टेक्स। क्या कहते हैं? कॉर्टेक्स। और ये वाला जो एरिया आपको दिखाई दे रहा है इसे हम कहते हैं मेड्यूला, ठीक है, कॉर्टेक्स एंड मेड्यूला। डन हो गई। सो ये वाला एरिया जो बाहर की ओर आपको दिखाई देता है इसे हम कहते हैं कॉर्टेक्स, और जो सेंटर वाला एरिया रहता है इसे हम लोग क्या कहते हैं? मेड्यूला। सबसे आउटर लेयर क्या हो गई? जर्माइनल एपिथेलियम। और उसके बाद जो ओवरी को दो एरियाज में, दो जोन में हमने बांटा, the zone one is called as cortex and zone two is called as medulla, ठीक है। नाउ आगे की बात करते हैं हम लोग। चलो अब यहां पर कॉर्टेक्स में बहुत सारे फ्लावर लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं। देखो ध्यान से, बड़ा करते जा रही हूं फ्लावर, ठीक है। यहां पर बहुत सारे फ्लावर लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं और इन फ्लावर लाइक स्ट्रक्चर्स को हम क्या कहते हैं? इन फ्लावर लाइक स्ट्रक्चर को हम कहते हैं ओवेरियन फॉलिकल। मैडम ई क्या ले आई आप, ये क्या ले आई आप? अब हमको थोड़ा सा ये बताइए। चलो यहां पर थोड़ा सा मैं आपको देखो कॉर्टेक्स की बात कर रही हूँ। कॉर्टेक्स में ओवेरियन फॉलिकल होते हैं। ये ओवेरियन फॉलिकल क्या है अभी मैं आपको बताती हूँ। सेंटर वाला जो एरिया होता है मेड्यूला, इसके अंदर क्या होता है पहले एक बार ये डिस्कस करेंगे। इसके अंदर होती हैं ब्लड वेसल्स, ठीक है भैया, ओवरी है ना, तो काम करने के लिए यहां से ब्लड वेसल्स की एंट्री होगी, यहां से ब्लड वेसल्स की एग्जिट होगी, ब्लड वेसल्स होंगी इसमें, यहाँ पे नर्व्स होंगे बेटा, यहाँ पर लिम्फेटिक वेसल्स होंगी बच्चों, और क्या होगा इसमें बोलो, और इसमें स्मूथ मसल्स भी पाई जाएंगी। तुम अपनी ओवरी को अपने इच्छा इच्छा के अनुसार हिला सकती हो क्या कि चल मेरी ओवरी तक दिना दिन नाच है? किसी भी कोई फीमेल अपनी ओवरी को नचा सकती है क्या? नहीं नचा सकती ना, वो अपने अपने हिसाब से काम करती। मेल की बात नहीं कर रही हो, मेल के पास तो ओवरी है नहीं, पर किसी फीमेल के पेट में ओवरी नाचते देखे क्या तुम? नहीं नाच सकती, क्योंकि यहाँ पर स्मूथ मसल फाइबर्स का कंट्रोल होता है। स्मूथ मसल फाइबर जो आपकी इच्छा के अनुसार काम नहीं करते हैं। सो मेड्यूला में आपको समझ में आ गया क्या क्या है भैया। लिम्फेटिक वेसल्स है जो कि लिम्फ को आदान प्रदान करेगी, प्रोटेक्शन देगी, ब्लड वेसल है ताकि ऑक्सीजन लेगा, कार्बन डाइऑक्साइड लेके बाहर निकलेगा, नर्व रहेगा जो सेंसेशन देगा, और वहां पे स्मूथ मसल रहेंगे ताकि कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन जहां पर भी जरूरत है वहां पे हो सके, ठीक है। ये समझ आया नाउ। अब मैं थोड़ा सा आपको ओवेरियन फॉलिकल यहीं पे बता दूं, क्या यहीं पे बता देती हूँ मैं, थोड़ा सा आपको ओवेरियन फॉलिकल बता दूं ताकि मेरे दिल को चैन आए, और जहां मेरे दिल को चैन आए तो थोड़ा आपको मजा आए। ओवेरियन फॉलिकल क्या होता है, देखो फीमेल जो होती है, फीमेल जो होती है उसके अंदर ना बहुत सारे ओवा बनते हैं, ठीक है। फीमेल ओवरी के अंदर मिलियंस ऑफ ओवा, स्टोरी बता रही हूं मैं, बिफोर बर्थ, ठीक है, बिफोर बर्थ ये स्टोरी बता रही हूं मैं, बिफोर बर्थ फीमेल के पास मिलियंस ऑफ ओवा होते हैं, मिलियंस, मिलियंस ऑफ ओवा होते हैं, ठीक है। अब ये एक टाइम के बाद ध्यान से सुनना, ये क्या होता है, ये कुछ स्टेजेस ऑफ सेल डिवीजन कर लेते हैं। मैं स्टेज बाय स्टेज रिवील नहीं कर रही हूँ क्योंकि यहाँ पे थोड़ी कॉम्प्लेक्सिटी आपको बढ़ जाएगी, ठीक है। ये ओवा जब डेवलप होते हैं तो इनमें क्या होता है, सेल डिवीजन होता है, ठीक है। सेल डिवीजन पर पूरा नहीं होता, सेल डिवीजन पूरा नहीं हो पाता, ठीक है। सेल डिवीजन के कुछ स्टेज में, सम स्टेज पर ये क्या हो जाती है, अरेस्ट। सम स्टेज पर क्या हो जाती है, अरेस्ट। मैं नहीं बताऊंगी वो कौन सी है क्योंकि आपको जानना नहीं है, ठीक है। अभी जब, मतलब जब होगा तब बात करेंगे। तो फीमेल ओवरी में स्टोरी है, अभी एनसीईआरटी के बारे में नहीं है, मैं अब स्टोरी बता रही हूँ ताकि फिर मैं आपको क्या बता सकूं, ताकि मैं आपको मेंस्ट्रुअल साइकिल जब पढ़ाऊं तब आपको समझ में आए। तो मेरे प्यारे बच्चों ध्यान से सुनना मेरी बात क्या बोल रही हूँ मैं। ओवेरियन फॉलिकल जो है वो क्या स्ट्रक्चर होता है, ओवेरियन फॉलिकल के अंदर होता है ओवा, ओवेरियन फॉलिकल के अंदर होता है ओवा। समझ आ गई बात। ये जो ओवा बन रहा है ना अभी, ठीक है, जवानी होने के बाद जब बनता है, ये ओवा पहले से ही बने हुए थे। ध्यान से सुनना, जब फीमेल का बर्थ नहीं होता ना तो उसके ओवरी में मिलियंस ऑफ ओवा होते हैं। मैडम मिलियंस ऑफ ओवा होते हैं, ये क्या बोल रही हो आप? जी हाँ, मिलियंस ऑफ ओवा होते हैं, पर और फिर वो cell divide, millions of ova कैसे बने होंगे, सेल डिवीजन से बने होंगे, ठीक है। सेल डिवीजन पूरा नहीं कर पाते ये ओवा, और किसी किसी फेज पर ये अरेस्ट हो जाते हैं, किसी फेज ऑफ सेल डिवीजन के, ये नहीं करते, सेल डिवीजन नहीं करते। पर जैसे ही क्या आती है बच्चों, प्यूबर्टी आती है, जैसे ही क्या आती है, प्यूबर्टी कर, आती है, ये जहां पर अरेस्ट हुए थे उसी सेल डिवीजन को ये रिज्यूम कर देते हैं, और सेल डिवीजन को रिज्यूम करने के बाद ये एक मैच्योर ओवा डेवलप करते हैं, मैच्योर ओवा डेवलप करते हैं। मैडम अब हमको ये बताइए कि क्या पूरे लाइफ साइकिल में ओवा डेवलप ही होता रहेगा क्या? ऐसे अगर मिलियंस ऑफ ओवा डेवलप होने लगे तो भैया मिलियंस ईयर्स की साल है क्या, फीमेल के जीवन के साल मिलियंस ईयर है क्या? नहीं। फिर भी एक लाइफ साइकिल में अगर मैं बात करूं, अ, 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 अगर मैं एक फीमेल को मैं मानती हूं कि उसका जो जीवन काल है वो है, मान लो कि एक फीमेल है जो 80 साल जीने वाली है, ठीक है, ठीक है, किसी फीमेल को 80 साल जीना है, उसका मेंस्ट्रुअल साइकिल 13 साल पे शुरू हुआ, ठीक है। मेंस्ट्रुअल साइकिल जो है वो कब शुरू हुआ, मेंसेस जो थे उसके शुरू हुए 13 साल में। Menses is the menstrual cycle जिसमें हम फर्टिलाइज्ड ओवा को इम्प्लांट करके बच्चा पैदा कर सकते हैं, या अगर वो फर्टिलाइज नहीं हुआ तो in the form of bleed उसे बाहर भी निकाल सकते हैं, ठीक है। सो मेंसेस आए और हम ये मानते हैं कि उसके फिर हमको पता चला कि भाई 45 इयर्स में उसके मेंसेस स्टॉप हो गए, ये क्या हुआ, ठीक है। मेंसेस जो थे जब उनके 45 इयर्स में पता चला कि मेंसेस तो स्टॉप हो गए, जब मेंसेस आए थे तो इस कंडीशन को हम कहते हैं मीनार्च, ठीक है बच्चों। जब मेंसेस शुरू होते हैं ना, इस कंडीशन को हम कहते हैं मीनार्च। मीनार्च मतलब जो फीमेल है वो बड़ी हो गई है और उसके मेंस्ट्रुएशन शुरू हो गए हैं, ठीक है। 45 ईयर में जब मेंसेस स्टॉप हो जाते हैं तो हम इसे कहते हैं मेनोपॉज। क्या कहते हैं? मेनोपॉज। मैडम आप हमको ये बताइए जरा, 13 साल से आपका ओव्यूलेशन शुरू हो जाता है, यहां से आपका ओव्यूलेशन शुरू स्टार्ट, ठीक है, आपका ओव्यूलेशन स्टॉप स्टार्ट हो जाता है मीनार्च में, और यहां पर आपका ओव्यूलेशन स्टॉप हो गया। मैडम स्टॉप क्यों हो गया? आपके पास तो अभी आप बोल रही थी कि जन्म के समय मिलियंस ऑफ ओवा थे, तो ओव्यूलेशन क्यों नहीं हुआ? ओव्यूलेशन समझते हैं क्या होता है, आइए देख लीजिए वो भी। ओव्यूलेशन एक कहानी है जहां से ये ओवरी जो होती है ये अपना ओवा निकालती है और ओवा इस फेलोपियन ट्यूब में जाता है। This is called as ovulation. तो मैडम अगर हमारे पास मिलियंस ऑफ ओवा थे तो ओव्यूलेशन बंद क्यों हो गया 45 इयर्स में? अब ध्यान से सुनो, जब फीमेल का बर्थ नहीं हुआ था तो उसके मिलियंस ऑफ ओवा थे, समझना बात को, मिलियंस ऑफ ओवा उसके पास थे। होता क्या है, ध्यान से सुनना, होता क्या है कि अगर मान लो जनवरी मंथ में इस वाली ओवरी ने अपना ओवा निकाला, ठीक, तो अब फरवरी में वो नहीं निकाल सकती, फरवरी में ये निकालेगी, फिर मार्च में ये निकालेगी, फिर अप्रैल में ये निकालेगी, तो ऑल्टरनेट डे में, ऑल्टरनेट मंथ में ये वाली ओवरियां अपना ओवा निकालती, मा-, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, ऐसा। दोनों ओवरी एक साथ ओव्यूलेट नहीं कर सकती। ये वाली ओव्यूलेट करेगी तब तक वो अपनी तैयारी बनाएगी, फिर वो ओव्यूलेट करेगी तो ये अपनी तैयारी बनाएगी, ऐसा ये चलता रहता है। पर 45 इयर्स में, ध्यान से सुनना मेरी बात, क्या बोल रही हूं मैं बच्चों, नहीं तो फिर कंफ्यूजन होगा, ओके। 45 इयर्स में ओव्यूलेशन स्टॉप हो जाता है। कारण क्या होता है पता है तुमको? क्योंकि फीमेल के पास, फीमेल ओवरी के पास ओवा ही नहीं बचा। मैडम आप तो अभी कह रही थी कि मिलियंस ऑफ ओवा थे, फिर ओवा क्यों नहीं बचा? क्योंकि जैसे जैसे फीमेल की लाइफ बढ़ती जाती है ये ओवा डीजनरेट होते जाते हैं। समझ में आई बात? फीमेल जैसे जैसे आयु बढ़ती जाती है वैसे वैसे डीजनरेट होते जाते हैं। सोचो आखिरी आखिरी तक मैच्योरिटी 45 इयर्स तक सिर्फ आपके, आपके पास 45 से 50 ईयर के बाद कोई ओवा ही नहीं बचा कि आप उसे मैच्योर करके ओव्यूलेट कर सको। सो बेसिकली हमारे पास ओवा ही खत्म हो गए। तो मिलियंस ऑफ ओवा से हम रिड्यूस करते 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 980 या 1000 ओवा बस बचते हैं हमारे पास। और जब ओवा की डेथ होती है तो इस प्रोसेस को हम कहते हैं एट्रेशिया। क्या कहते हैं बच्चों? एट्रेशिया। समझ में आई बात? We have millions of ova, cell division हुआ, फिर अरेस्ट हो गया, फिर बच्चे का जन्म हुआ, बच्चा प्यूबर्टी में हुआ, सेल डिवीजन फिर शुरू हुआ, सेल डिवीजन शुरू हुआ तो हर महीने एक एक ओवरी, एक एक ओवा जो है वो मैच्योर हो के फेलोपियन ट्यूब में आता रहा, ठीक है। एक महीने पे ये वाला ओवा मैच्योर हुआ तो फेलोपियन ट्यूब में आया, दूसरे महीने में ये वाला मैच्योर हुआ तो फेलोपियन ट्यूब में आया, मतलब वो सेल डिवीजन रिज्यूम करते हैं, जिसको भी जाना है फेलोपियन ट्यूब में वो रिज्यूम कर लेंगे, ठीक है। पर होता क्या है कि कंटिन्यूअसली ओवा की डेथ चलती रहती है ओवरी के, इसे कहते हैं अट्रेशिया। क्या कहते हैं? Atresia. Death of follicle, death of ova is called as atresia. इसलिए फीमेल के पास लास्ट में इतने ओवा बचते ही नहीं कि वो पूरा जिंदगी भर अपना ओवा डेवलप कर पाए। मेल्स के साथ अच्छा है, मेल्स कंटिन्यू स्पर्म ही बनाते रहते हैं। समझ आ गई इतनी बात, डन हो गई। सो, इस तरीके से ये काम होता है, ठीक है। अब मैं आपको ओवेरियन फॉलिकल बता रही थी क्या होता है।
ओवेरियन फॉलिकल एक ऐसा स्ट्रक्चर है, now listen to me very carefully. Ovarian follicle ये एक ऐसा स्ट्रक्चर होता है जिसके अंदर ओवा होता है, ठीक है। This is the ovarian follicle. यहीं पे लिख रही हूं मैं, बहुत डिटेल से नहीं पढ़ा रही हूं अभी तो मैं आपको सिर्फ कहानी सुना रही हूँ क्योंकि ये अभी आपको पढ़ना है। ओवेरियन फॉलिकल एक स्ट्रक्चर होता है जिसके अंदर ओवा पाया जाता है। मैडम क्या स्ट्रक्चर होता है? इस ओवा के चारों तरफ बेटा बहुत सारी सेल्स पाई जाती हैं, ठीक है। इस ओवा के अंदर बहुत सारी सेल्स पाई जाती हैं, इस फॉलिकल के अंदर बहुत सारी सेल्स होती हैं और इसके अंदर एक ओवा पड़ा रहता है। ये कौन सा ओवा है? मान लो मैच्योर ओवा है, ठीक है। कैसा ओवा है बच्चों? मैच्योर ओवा। अब थोड़े समय के बाद जब ये मैच्योर हो गया तो ओवेरियन फॉलिकल बर्स्ट हो जाता है, ओवेरियन फॉलिकल बर्स्ट हो जाता है और ओवा जो है वो बाहर निकल जाता है। ये ओवा आ गया और सेल्स वहीं पे पड़ी रही, ठीक है, ये पड़ी रही, डन। इस टूटे हुए स्ट्रक्चर को हम कहते हैं क्या? इस टूटे स्ट्रक्चर को हम कहते हैं, या इस स्ट्रक्चर को जो ओवेरियन फॉलिकल है इसको हम ग्राफियन फॉलिकल भी कहते हैं। क्या कहते हैं? ग्राफियन फॉलिकल। अभी हमको ये सब पढ़ना है, ठीक है, ग्राफियन फॉलिकल। अब जब ये टूटता है ना ओवा, ध्यान से सुनना, जब ये ओवा टूट गया ना, अब ये ओवा टूट कर कहाँ जाएगा मेरे बच्चों? ये ओवा टूट कर भैया ये निकल गया, अब ये यहाँ जाएगा। समझ आ गई बात? तो इस ओवरी के अंदर बेटा न्यूमरस फॉलिकल बन सकते हैं, कितने हजारों फॉलिकल बन सकते हैं। उन फॉलिकल के अंदर ओवा मैच्योर होता है, फिर वो फॉलिकल जब बड़े हो जाते हैं तो फट जाते हैं और ओवा बाहर निकाल देते हैं और वो ओवा फेलोपियन ट्यूब में चला जाता है। समझ आई इतनी बात? डन हो गई ना इतनी बात, ठीक है। तो ओवेरियन फॉलिकल आपको समझ में आया। Ovarian follicle is nothing, it is the structure which contain the ova. Ovarian follicle has so many cells, in the centre of the cells there is a ova, ठीक है। Then the ovarian follicle get burst, ova get released out into the fallopian tube. Done हो गई इतनी बात। इस ओवेरियन फॉलिकल को अभी हम बहुत डिटेल से और पढ़ने वाले हैं, इसका स्क्रीनशॉट लो। चलो अब एक और थोड़ी सी और कहानी सीख लेते हैं, वो ये है, ये जो पूरा एरिया, ध्यान समझना, जर्माइनल एपिथेलियम ये वाला हो गया, अंदर के कॉर्टेक्स एंड मेडुला को एक साथ हम पता है क्या कहते हैं? नहीं पता होगा। कॉर्टेक्स एंड मेडुला को एक साथ हम कहते हैं स्ट्रोमा। क्या कहते हैं? स्ट्रोमा। ये बात आपको याद रखिएगा। ओवरी के दो पोर्शन होते हैं, बाहर वाले पोर्शन को कॉर्टेक्स कहते हैं जिसमें ओवेरियन फॉलिकल होता है, अंदर वाले पोर्शन को मेडुला कहते हैं जिसके अंदर ब्लड वेसल एंट्री और एग्जिट होती है, जिसके अंदर नर्व्स होते हैं, स्मूथ मसल फाइबर्स होते हैं। पर ओवरी में जो आपका कॉर्टेक्स और मेडुला होता है, इन दोनों को एक साथ हम कहते हैं स्ट्रोमा। ये बात आपको पता होनी चाहिए। डन हो गई। आगे की बात करते हैं, ओवरी का रिमूवल हम कई बार करा देते हैं। ओवरी में अगर कोई इन्फेक्शन वगैरह हो जाए तो ओवरी का रिमूवल हम करा देते हैं, ओवरी जो होती है इसको रिमूव करा देते हैं। एंड ओवरी रिमूवल को हम कहते हैं ऊफ्रेक्टोमी, ठीक है। ओवरी रिमूवल को हम कहते हैं ऊफ्रेक्टोमी। ये आपको पता होना चाहिए, NEET का बड़ा ही फेवरेट सवाल है बच्चों, ये बहुत फेवरेट सवाल। डन हो गए। So we have done the primary sexual organ, उसका स्ट्रक्चर, उसका अटैचमेंट, उसका सब कहानी। उसके बाद अभी इसमें बहुत सारे आपको स्ट्रक्चर पढ़ने हैं, मेंस्ट्रुअल साइकिल में इसमें बहुत सारे साइक्लिक चेंजेस आएंगे, वो हम पढ़ेंगे, ठीक है। मतलब जब हमको ओवेरे, ओवरे, ओवी को ओवा को निकालना है, मैच्योर करना है, तो बहुत सारी कहानी होगी, उसको हम पढ़ेंगे। सो, हम लोगों ने प्राइमरी सेक्स ऑर्गन पढ़ लिया है, we have done with the primary sex organ. अब हम डक्ट सिस्टम के बारे में शुरू करेंगे, पर उससे पहले आपको ओवरी का डिटेल में पढ़ाना चाहती हूँ ताकि मेरे बच्चों को किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। ओहो हो हो, ओके ना ये भी हम आएंगे स्ट्रक्चर में। Female Reproductive System जो होता है, ये थोड़ा सा और पढ़िए। Female Reproductive System में we have done with the ovary, ठीक है। पर basically what is the work of female reproductive system? Female reproductive system का सबसे पहला काम है हार्मोन सिक्रीशन। पढ़ा हम लोगों ने, पेरी पेरी पढ़ा, progesterone, oestrogen, relaxin, inhibin. Ovulation हर मंथ में अल्टरनेट ओवरी ओव्यूलेट करती है, ठीक है। फर्टिलाइजेशन, जब ओव्यूलेशन होता है यहाँ पे ओवरी से फेलोपियन ट्यूब से या ओवरी जो है अपना ओव्यूलेट कर दी, ओवा फेलोपियन ट्यूब में पहुंचा तो वहां पे स्पर्म आके फर्टिलाइजेशन होगा। फर्टिलाइजेशन के बाद होगा इंप्लांटेशन और होगी प्रेगनेंसी। प्रेगनेंसी के बाद Female Reproductive System ही उसे बर्थ देता है और Female Reproductive System अपने अंदर नौ महीने तक बच्चे को रखता है और उसे न्यूट्रिशन देता है। Female Reproductive System का एक पार्ट होता है मेमोरी ग्लैंड। तो जब बच्चा पैदा हो जाता है तो माँ अपने बच्चे को दूध पिलाती है, मतलब न्यूट्रिशन का भी पार्ट है। सो Female Reproductive System क्या क्या होता है? हार्मोन निकलता है, ओव्यूलेशन करता है, फर्टिलाइजेशन करता है, इंप्लांटेशन करता है, बेबी की प्रेगनेंसी करता है, बेबी की बर्थ करता है और बेबी को न्यूट्रिशन देने का काम करता है। तो ये फंक्शन हो गए Female Reproductive System के। Female Reproductive System में अब हम पढ़ने वाले हैं क्या क्या होता है। ये देखिए, हमारे पास ओवरी होती है और हमारे पास डक्ट सिस्टम होता है। डक्ट सिस्टम में फेलोपियन ट्यूब होता है। स्ट्रक्चर पूरा डन हो गया हमारा, स्ट्रक्चर पूरा डन हो गया है हमारा। और उसमें होता है यूट्रस, सर्विक्स, वेजाइना और एक पेयर मेमोरी ग्लैंड। तो मेमोरी ग्लैंड वन पेयर होती है, फेलोपियन ट्यूब में वन पेयर होती है, ओवरी दो पेयर होती है, बाकी सब कुछ अनपेयर्ड स्ट्रक्चर है, ठीक है। आगे बढ़े नाउ, सबसे पहले ओवरी का स्ट्रक्चर देखो, ध्यान से देखो रे मेरे बच्चों, आ जाओ ध्यान से देखो मेरे बच्चों, क्या बोल रही हूं मैं। ओवरी जो है ये फीमेल का प्राइमरी सेक्सुअल ऑर्गन होता है। इसका ओरिजिन आपको याद रखना है जो कि मीजोडर्मल होता है, ठीक है बच्चों, याद रखना क्योंकि ओरिजिन से कई बार सवाल पूछ ले, लिए जाते हैं और फिर फंस, फंस जाओगे बेटा, बनेगा नहीं तो फिर मुझे मत बोलना बताया नहीं था। स्लाइड में साफ साफ सुंदर साफ साफ अक्षरों में लिखा हुआ है, वो देखो, डेवलपमेंट is a mesodermal, ठीक है। आ, ये एक प्राइमरी और एसेंशियल सेक्स ऑर्गन है, बिना इसके ओवरी के बिना फीमेल का रिप्रोडक्टिव सिस्टम कुछ नहीं है बेटा, ठीक है। ओके, दे प्रोड्यूस, जैसे कि हीर के बिना रांझा नहीं है, रोमियो के बिना जूलियट नहीं है, वैसे ही Female Reproductive System ovary के बिना कुछ नहीं है, वैसे मेल Reproductive System टेस्टिस के बिना कुछ नहीं होता, ठीक है। हम ओवरी का काम क्या होता है, इसका काम होता है ओवा बनाना और बहुत सारे हार्मोन्स बनाना। Now look at this, this देखो ये है ओवेरियन लिगामेंट, जिससे आपका जो आपकी ओवरी है वो आपके यूट्रस से जुड़ी हुई है। लुक एट this, कितना सुंदर, कितना बेहतरीन, मैं यहाँ पे लेबल करके दिखाती हूँ, इतना सुंदर Diagram है ये। ये बेटा फिंगर लाइक दिख रहा है ना, इसको कहते हैं हम लोग फिम्ब्री, ठीक है, इसको हम क्या कहते हैं, फिम्ब्री। ये फनल शेप का स्ट्रक्चर देखो दिख रहा है यहाँ पे, ये है फनल शेप का स्ट्रक्चर देखो, इसे हम कहते हैं इनफंडिबुलम, इनफंडिबुलम। यहाँ पर एक चौड़ा हिस्सा आपको दिखाई दे रहा है, इसे हम कहते हैं एम्पुला। ये वाले हिस्से को हम कहते हैं इस्थमस, ठीक है, समझ आ गई बात, एम्पुला और इस्थमस के बीच में फर्टिलाइजेशन होता है। आगे बढ़ते हैं, dimension, dimension very important, size कितना है, दो से चार, याद रखना है बच्चों आपको।
दो तीन चार पांच टेस्टिस, दो से चार ओवरी, ठीक है। किस शेप की है? ओवल या आलमंड शेप की है। कहां पे प्रेजेंट होती है बेटा? एब्डोमिनल कैविटी के नीचे। और एब्डोमिनल कैविटी के नीचे वाले एरिया को हम क्या कहते हैं? बोलेगा क्या कहते हैं? Pelvic region. ये है एब्डोमेन, ये है थोरेक्स, एब्डोमेन के नीचे होता है पेल्विक, ठीक है। ये आपके पेल्विक वॉल में प्रेजेंट होती है और पेल्विक वॉल में जो ओवरी होती है वो यूट्रस से जुड़ी होती है और इसे हम कहते हैं लिगामेंट। क्या कहते हैं? लिगामेंट। तो ओवरी को यूटेरस से जोड़ने का कारण बताइए और इनाम पाइए। भैया ओवरी जगह से हिले विले नहीं, और जो ओवरी लिगामेंट होता है उसके अंदर कौन सा टिश्यू होता है? बस dense irregular fibrous connective tissue. आ जाओ बच्चों, आ जाओ। देखो यहाँ पे बहुत बढ़िया सा एक स्ट्रक्चर बना हुआ है। नाउ लिसन टू मी, इस ये ये स्ट्रक्चर हम लोग बार बार यूज करेंगे, ठीक है ना। ये देखो ओवेरियन लिगामेंट है, ये ओवेरियन लिगामेंट ओवरी को यूट्रस से अटैच कर रहा है। ओवरी को एब्डोमिनल कैविटी से कौन अटैच करता है? Mesovarium. Mesovarium ovary to abdominal cavity, ovarian ligament ovary to uterus, ठीक है। उसके बाद बच्चों ये है आपकी फेलोपियन ट्यूब, ये वाला पार्ट है यूट्रस का फंडस, ठीक है। और ये देखो ये भी लिगामेंट्स पाए जा रहे हैं। देखो एक्चुअली ना मैंने तुम्हें बहुत सारे कम बताया, ऐसे बहुत सारे अटैचमेंट होते हैं जो ओवरी और यूट्रस को अलग अलग जगहों से बॉडी के अटैच करते हैं, ठीक है। बाकी ये कहानी अभी हम लोग पढ़ने वाले हैं, मीजोमेट्रियम, आपका मायोमेट्रियम, एंडोमेट्रियम, पेरीमेट्रियम, ठीक है। ओवरी जो होता है, अब स्ट्रक्चर आ जाओ रे, ध्यान से देखो, ओवरी का स्ट्रक्चर देखो ध्यान से। स्लाइड का एक एक लाइन, एक एक शब्द आपकी कॉपी में लिखा होना चाहिए, समझ में आई बात? ये तो जो मैंने पढ़ाया वो तो लिखा ही होना चाहिए और साथ में ये भी लिखा होना चाहिए जो मेरे स्लाइड में लिखा हुआ है। बहुत ही प्रिसाइज, बेहतरीन, शानदार, जबरदस्त नोट्स हैं, आप इसको लिखो, ठीक है। बहुत परचेज वर्चेज करने के चक्कर में मत पड़े रहा करो, इतना क्या परचेज करना, कॉपी में लिखो ना। भगवान ने इतने बड़े बड़े हाथ दिए हैं, इतना अच्छा ब्रेन दिया है, ब्रेन को अच्छा सिग्नल देता है, ब्रेन आपका अच्छा सिग्नल देता है, अपने हाथ को लिखो, उसको इस्तेमाल करो जीवन में, है ना। इस्तेमाल करोगे नहीं तो जंग लग जाएगा, और ऐसा तो है नहीं भैया आपको आगे आने वाले समय में मेरे ख्याल से ऑफलाइन पेपर ही देना है, ठीक है ना। पैर से तो लिखना नहीं, लिखना तो हाथ ही से है, तो उसका इस्तेमाल करो। ओवरी जो होती है वो एक थिन एपिथेलियम से कवर होती है जिसको हम जर्माइनल एपिथेलियम कहते हैं। और जर्माइनल एपिथेलियम में कौन सा टिश्यू होता है बोलेंगे, पढ़ाया मैंने आपको, सबसे आउटर लेयर में क्या होता है, जर्माइनल एपिथेलियम होती है कि नहीं होती है? और उसमें कौन सा टिश्यू होता है बोलो, क्यूबॉइडल एपिथेलियम होता है मैम, हमको पता है। और उसके अंदर का सारा पोर्शन क्या होता है, उसके सारा पोर्शन होता है ओवेरियन स्ट्रोमा। पढ़ा आप लोगों ने? ओवरी के अंदर बाहर वाला क्या कहलाता है, जर्माइनल एपिथेलियम, अंदर का पूरा पोर्शन कहलाता है स्ट्रोमा। स्ट्रोमा को हम दो भागों में डिवाइड करते हैं, middle portion is medulla and बाहर वाला पोर्शन इज द कॉर्टेक्स, ठीक है। स्ट्रोमा को डिवाइड करते हैं आपका आ, बाहर वाला कॉर्टेक्स और अंदर वाला मेडुला, ठीक है। ए, बना किससे होता है स्ट्रोमा? स्ट्रोमा में बहुत सारे टिश्यूज होते हैं बच्चों, areolar, vascular, connective tissue proper, भयंकर वाले टिश्यूज, ठीक है। चलो आगे देखते हैं।
चलो आओ देखो, आओ डन। चलो ये देखो स्ट्रक्चर देखो, बाहर की ओर क्यूबॉइडल एपिथेलियम है मेरे बच्चों, ठीक है। उसके बाद अंदर इसके जस्ट उसके जर्मिनल एपिथेलियम हो गया, उसके बाद पूरा अंदर स्ट्रोमा, स्ट्रोमा को दो भाग में, कॉर्टेक्स, कॉर्टेक्स के अंदर होता है मेडुला, मेडुला के अंदर होती है बहुत सारे न्यूरोवास्कुलर स्ट्रक्चर, मतलब कि वही है आपके nerves, lymphatic vessels, blood vessels, ये सारी, और हिलम, ठीक है। इसके बारे में मैं आपको बात करूंगी अभी मैं, कैसे अटैचमेंट होता है। Now cortex के अंदर क्या पाया जाता है, ध्यान से देखो। कॉर्टेक्स के अंदर होते हैं बहुत सारे spherical oval structure, the masses of cell known as ovarian follicle. Slide में लिखा हुआ है ताकि जिन बच्चों को मेरी बेहतरीन हैंडराइटिंग नहीं समझ में आती वो इससे लिख लो यार। पर आपको बताया मैंने कि ओवेरियन फॉलिकल होता है कॉर्टेक्स में, जर्मिनल एपिथेलियम के जस्ट अंदर होता है स्ट्रोमा, स्ट्रोमा दो भाग में, कॉर्टेक्स और मेडुला। कॉर्टेक्स में क्या होता है, ओवेरियन फॉलिकल, और उसके अंदर होते हैं मेडुला। मेडुला के अंदर क्या होता है, मेडुला के अंदर होते हैं बहुत सारी ब्लड वेसल्स। देखो ब्लड वेसल्स बनाई हुई है ना, ब्लड वेसल्स बनाई हुई है, लिम्फेटिक वेसल्स होती हैं यहाँ पे, स्मूथ मसल फाइबर्स होते हैं, इसमें नर्व्स होती हैं, ये सारी चीजें, ठीक है। आगे बात करें हम लोग, ठीक है। So this is the medulla and this is the ovarian follicle जो आपको ऐसे दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। नाउ उसके बाद जो क्यूबॉइडल एपिथेलियम जो आउटर लेयर होती है उसे हम कहते हैं जर्माइनल एपिथेलियम। जर्माइनल एपिथेलियम जो होती है वो the epithelium function as the oogenesis in the in under the influence of FSH, पर जन्म के बाद उसका कोई रोल रह नहीं जाता, इसलिए हम उसको उतना कंसिडर करते नहीं, ठीक है। समझे मेरी बात को। जो क्यूबॉइडल एपिथेलियम है ना, वो जन्म से पहले जब बच्चा बेबी के अंदर ओवरी बनती है तो ओवा को डेवलप कराने का काम करता है, पर एक बार जब बेबी का डेवलपमेंट हो गया और ओवा सारे बन गए हैं तो उस जर्मिनल एपिथेलियम का कोई रोल नहीं रह जाता, तो it becomes non functional postnatally, postnatally मतलब बच, बच्चा पैदा होने के बाद उसका कोई रोल नहीं रह जाता है। So this is the medulla, बाहर वाला कॉर्टेक्स, और कॉर्टेक्स के बाहर एक और लेयर होती है जिसे हम कहते हैं ट्यूनिका एल्ब्यूजिनिया। मतलब मैं ये कह देती हूँ, देखो ये हो गया जर्माइनल एपिथेलियम जीई, और ये पूरा हो गया stroma, this is the stroma. इसके बाहर एक और टिश्यू होगा, this is called as tunica albuginea, ठीक है, जो कि उसे स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है। समझे? फिर से बता दूं एक बार, देखो यहाँ पर हमने दो लेयर पढ़ी, पर बहुत सारी बुक्स में वैसे नहीं भी पढ़ोगे तो भी चलेगा, पर अब निकल गई ये बात तो पढ़ लो, नहीं तो फिर बोलोगे कि पढ़ाया नहीं। ये हम लोगों ने क्या बनाई, ओवरी। ओवरी के बाहर ये हम बना रहे हैं जर्माइनल एपिथेलियम, ओवरी के बाहर ये हमने बनाया जर्माइनल एपिथेलियम, ठीक है, this is the germinal epithelium, ठीक है, किससे बना था, सिंपल क्यूबॉइडल एपिथेलियम से, डन। उसके बाद इसके अंदर का जो पोर्शन होता है इसे हम कहते हैं स्ट्रोमा, ठीक है, दिस पूरा पोर्शन is stroma. Stroma को दो भागों में बांटते हैं हम, कॉर्टेक्स एंड मेडुला, ठीक है। अब ये जो एरिया दिखाई दे रहा है बच्चों, ये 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 इस ये जो एरिया होता है ये बना होता है ट्यूनिका एल्ब्यूजीनिया टिश्यू से, ट्यूनिका एल्ब्यूजीनिया। ट्यूनिका एल्ब्यूजीनिया जो होता है ये क्या होता है, ये जो लेयर होती है जो कि कॉर्टेक्स और आपके जर्माइनल एपिथेलियम के बीच में है, ये बनी होती है व्हाइट फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू से, कनेक्टिव टिश्यू से, ठीक है, समझ गए। जर्माइनल एपिथेलियम और कॉर्टेक्स के बीच में एक और टिश्यू पाया जाता है जिसे हम कहते हैं ट्यूनिका एल्ब्यूजिनिया, जो कि स्ट्रेंथ एंड प्रोटेक्शन देने का काम करता है, ठीक है। पर अगर आपको वो नहीं भी याद हो तो भी चलेगा, पर क्योंकि डायग्राम में था इसलिए मैंने बता दिया। समझो बात को ध्यान से, क्या बोला मैंने आपका, ये हो गया जर्माइनल एपिथेलियम, फिर ट्यूनिका एल्ब्यूजिनिया, फिर कॉर्टेक्स, फिर मेडुला, ठीक है। ये हो गई जर्माइनल एपिथेलियम सबसे आउटर, तो नंबर वन पे जर्माइनल एपिथेलियम, नंबर टू पे ट्यूनिका एल्ब्यूजिनिया, नंबर थ्री पे कॉर्टेक्स, नंबर फोर पे मेडुला। कॉर्टेक्स और मेडुला को एक साथ क्या बोलते हैं हम? स्ट्रोमा, ठीक है। स्ट्रोमा वाले एरिया में को हम दो भागों में डिवाइड करते हैं। और ये हो गया मीजोवेरियम। मीजोवेरियम एक ऐसा स्ट्रक्चर होता है जो कि ओवरी को एब्डोमिनल कैविटी से अटैच करता है और वहीं से ब्लड वेसल की एंट्री और एग्जिट होती है। डन हो गई। आगे बात करते हैं नाउ, तो कॉर्टेक्स में हमको बहुत सारे ओवेरियन फॉलिकल मिले, ठीक है। कॉर्टेक्स में हमें बहुत सारे ओवेरियन फॉलिकल मिले। ओवेरियन फॉलिकल जो होते हैं, मैंने आपको पढ़ाया था कि सेंटर पर ओवा होता है और उसके चारों तरफ बहुत सारी लेयर्स होती हैं, ठीक है। ओवा बाद में सेंटर पे किनारे पे आ जाता है और यहाँ पे जो है जगह खाली हो जाती है। इस जगह को हम कहते हैं एंट्रम। इसमें एक पानी भरा होता है जिसको हम कहते हैं लिकर फॉलिकुली। घबराओ मत, घबराओ मत, टेंशन मत लो। मैडम ये क्या बता रही हो, मैं इसको समझ में नहीं आ रहा है। कॉर्टेक्स का काम होता है ओवेरियन फॉलिकल बनाना। ओवेरियन फॉलिकल के अंदर सेंटर पे क्या पढ़ाया ना मैंने आपको, ओवेरियन फॉलिकल के अंदर पाया जाता है बहुत सारा, बहुत सारे सेल्स होते हैं उसके बाहर, और यहाँ पर पाया जाता है एक ओवा, ठीक है, दूसरा कलर से कर देती हूँ, ठीक है। ओवेरियन फॉलिकल के अंदर हो, बाहर होते हैं बहुत सारे सेल्स और उसके किनारे पर होता है एक ओवा, ठीक है। ओवा को हम बाहर निकाल देते हैं जब वो मैच्योर हो जाता है, ठीक है। और जो ये सेल्स होती हैं और जो आपका ओवा होता है इसे हम कहते हैं ग्राफियन फॉलिकल। क्या कहते हैं? ग्राफियन फॉलिकल या ओवेरियन फॉलिकल। समय के साथ जो सेल्स होती हैं वो किनारे हो जाती हैं और ओवा के जो है एकदम बिल्कुल किनारे आ जाता है, सेल ऊपर चली जाती है, बीच में जगह खाली होती है, इसको हम कहते हैं एंट्रम। इसमें एक पानी भरा होता है जिसे हम कहते हैं लिकर फॉलिकुली। घबराओ मत बिल्कुल, मैं पढ़ाऊंगी इसके बारे में। तो अभी हमको ये सीखना है कि जो ओवेरियन फॉलिकल है वो कौन से एरिया में बनता है, आपको बताना होगा कॉर्टेक्स में। मेडुला में क्या ओवेरियन फॉलिकल बन सकते हैं? जी नहीं। मेडुला में क्या होता है? मेडुला में होता है ब्लड वेसल की एंट्री और एग्जिट। समझ आ गई बात? क्या होता है? मेडुला में होती है ब्लड वेसल की एंट्री और एग्जिट, उसमें लिम्फेटिक वेसल होती है, उसमें नर्व्स होते हैं, बहुत सारी चीजें होती है, ठीक है। सबसे फिर से एक बार रिवाइज करते हैं, जल्दी से रिवाइज करो मेरे साथ। सबसे आउटर लेयर क्या होगी? सबसे आउटर लेयर है मैम जर्माइनल एपिथेलियम, फिर ट्यूनिका एल्ब्यूजिनिया, फिर स्ट्रोमा। स्ट्रोमा के दो पार्ट, बाहर वाला कॉर्टेक्स, अंदर वाला मेडुला। कॉर्टेक्स क्या बनाता है? Ovarian follicle. ओवेरियन फॉलिकल जो होता है उसके अंदर क्या डेवलप हो रहा होता है? ओवा, ठीक है। अंदर वाला medulla, blood vessels, nerves, lymphatic vessel. Done हो गई, ठीक है। नाउ ओवेरियन फॉलिकल रप्चर हो जाता है, ओवा बाहर निकल जाता है। ओवा बाहर निकलेगा तो वो कहाँ जाएगा, उसकी कहानी हमें मेंस्ट्रुअल साइकिल में पढ़नी है, ठीक है। So detail we will discuss in the menstrual cycle. So घबराओ मत, टेंशन नहीं लो बिल्कुल भी, ये पूरे स्ट्रक्चर फिर से डिस्कस होंगे, ठीक है।
आ जाओ, आ जाओ मेरे साथ और देखो क्या बोल रही हूं मैं। अब we will talk about the accessory female reproductive system. चलो शुरू करते हैं accessory female reproductive system. फटाफट से अपन इसको कंप्लीट करते हैं। So we have done with the ovary, we have done with the structure, size, dimension, function, everything, everything. Ovary से निकलने वाले हार्मोन्स को मैं आपको पढ़ाऊंगी मेंस्ट्रुअल साइकिल में। प्रोजेस्टेरोन का एग्जैक्ट फंक्शन क्या है, ईस्ट्रोजन का एग्जैक्ट फंक्शन क्या है, घबराना नहीं बिल्कुल भी। ओवेरियन फॉलिकल कैसे बनते हैं मैडम, ये कैसे रप्चर होते हैं, ओवा के चारों तरफ जो सेल्स पाई जा रही है ओवेरियन फॉलिकल की वो क्या है मैडम, वो टेंशन नहीं लो, अभी हम सिर्फ उसका स्ट्रक्चर पढ़ रहे हैं। ये तो मैंने आपको बता दिया कि भविष्य में चलकर इनका काम आने वाला है, तो मेरे बच्चे बिल्कुल ब्लैंक ना रहे। बाकी सारे लोग क्या पढ़ाते हैं, ओवरी का स्ट्रक्चर होता है, ओवरी के अंदर ये ओवा डेवलप होता है, पर बताओ तो यार ओवेरियन फॉलिकल क्या है, तो मेरे बच्चों मैंने तुम्हें अभी बता दिया है, बाद में चल के डिटेल करेंगे तो कम से कम समझ में तो आएगा कि ओवेरियन फॉलिकल बन का रहा है और ये है क्या। ठीक है, चलो बच्चों आ जाओ, ध्यान से शुरू। अब हम लोग बात कर रहे हैं फेलोपियन ट्यूब की। ठीक है, let's talk about the fallopian tube. ठीक है, फेलोपियन ट्यूब को हम और क्या कहते हैं, सेल्पिंजिस। ठीक है, क्या कहते हैं हम लोग इसको, सेल्पिंजिस। तो अगर आपकी फेलोपियन ट्यूब को रिमूव किया गया किसी भी कारणवश, तो इसे हम कहते हैं सेल्पिंजेक्टोमी। लिखूं क्या, लिखूं क्या, लिख देती हूं मैं, removal of fallopian tube, removal of, uh, fallopian tube. ठीक है, एफटी लिख देती हूं, बहुत ज्यादा नहीं लिख रही, को हम कहते हैं सेल्पिंजेक्टोमी। ठीक है, और अगर आपकी फेलोपियन ट्यूब में है सूजन, कोई इंफेक्शन हो गया और वहां पर आपको है सूजन बच्चों, इन्फ्लामेशन है, तो इसको हम कहते हैं सेल्पिंज-, सेल्पिंजाइटिस। ठीक है, स्पेलिंग चेक कर लेना, इसे कहते हैं हम सेल्पिंजाइटिस। डन है, ओके। तो सेल्पिंजिस फेलोपियन ट्यूब, या इसी का एक और नाम लिखिएगा, सबसे कॉमन नाम इज द ओविडक्ट। कितनी होती है बच्चों, ओविडक्ट कहते हैं, और कितनी होती है बच्चों, ये होती है पेयर्ड। क्या होती है बच्चों, पेयर्ड होती है। डन हो गई इतनी बात। चलो यहाँ पर मैं एक डायग्राम बनाऊंगी और फटाफट से यहाँ पर फंक्शन लिख दूंगी, तो मेरे बच्चों को टेंशन नहीं होनी चाहिए। चलो फटाफट से देखो, ओके चलो आ जाओ। मैं फट फट से बहुत सुंदर डायग्राम नहीं बना रही हूँ, बस मैं अप-, अपने बच्चों को, अरे यार ये कैसा बन रहा है यार, चलो कोई बात नहीं, जैसा बन रहा है तो बन जाने दो। ओके चलो चलो, I think it is going cut. चलो शुरू करते हैं कहानी, आ जाओ देखो। नाउ यहाँ पर एक स्ट्रक्चर होता है जिसे हम कहते हैं ovary. We have done with the ovary यार, ठीक है, ये we have done with the ovary, isn't it. Ovary का structure I don't think so कि किसी को नहीं पता होगा, ठीक। अब आओ मेरे साथ देखो, यहाँ पर ओवरी के ऊपर एक स्ट्रक्चर होता है जिसे हम कहते हैं फिम्ब्री। ध्यान से सुनना, ओवरी के ऊपर एक ऐसा स्ट्रक्चर होता है जिसे फेलोपियन ट्यूब के बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं यहीं पर, बहुत ज्यादा डायग्राम में कोई नहीं जाएगा, ठीक है ना। सबसे पहला structure is called as fimbriae, number one यहीं पर लिखते जाऊंगी मैं। सबसे पहला स्ट्रक्चर होता है फिम्ब्री, ठीक है, फिम्ब्री क्या होता है, ठीक है, फिम्ब्री क्या होता है? फिम्ब्री एक फिंगर लाइक प्रोजेक्शन है। फिम्ब्री क्या है बच्चों? फिंगर लाइक प्रोजेक्शन, ठीक है, फिम्ब्री इज फिंगर लाइक, ठीक है, क्या है ये? फिंगर लाइक प्रोजेक्शन है, ठीक है, प्रोजेक्शन। अच्छा, NEET का एक बहुत ही फेवरेट सवाल है, बहुत फेवरेट यार, पता तुम्हें NEET में आपसे पूछा जाता है कि ओवा एक मोटाइल सेल है या नहीं है। आपको पता है ह्यूमन बॉडी में बहुत मोटाइल वोटाइल सेल नहीं होते, sperm is the motile cell, ठीक है। तो आपसे ये सवाल पूछा जाता है कि बताइए कि क्या, क्या ओवा एक मोटाइल सेल है, बताओ, सोचो मोटाइल सेल है क्या? तो आपका आंसर होगा नहीं, ओवा एक मोटाइल सेल नहीं होता। तो ओवा यहाँ से कूद कर यहाँ से चलते चलते यहाँ कैसे आ जाता? आपके मन में ये सवाल होना चाहिए, और अगर नहीं है तो पैदा करो, क्योंकि तुम एक Biology के स्टूडेंट हो। समझ में आई बात? तुम मेरे बच्चे हो, मेरी संतानें हो। सो फिम्ब्री एक फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होता है, ठीक है। फिम्ब्री क्या होती है? Finger like projection. कभी आपने सोचा कि ऐसा क्यों होता है? देखो बेटा, होता क्या है कि ओवरी जो होती है वो अपना ओवा ऐसे बाहर निकालती है। अब अगर ये इसको ना पकड़े तो ओवा कहीं एब्डोमिनल कैविटी में खो जाएगा, ठीक है। ऐसे ही जैसे कि बदनाम आशिक किसी गलियों में खो जाते हैं, होता भी है ऐसा कि ओवरी जो होती है जब आप अपना ओवा निकालती है ना तो एब्डोमिनल कैविटी में ओवा खो जाते हैं, पर ये बहुत ही रेयर केस है। तो इस फिम्ब्री का काम क्या होता है कि ओवा को पकड़ो। अब यहां पर कौन से एपिथेलियम होते हैं वो देखो, इस फिम्ब्री में होते हैं, इस फिम्ब्री में पाए जाते हैं, ध्यान से देखो क्या पाया जाता है, सीलिएटेड, सीलिएटेड कॉल्यूमनर एपिथेलियम, ठीक है, सीलिएटेड कॉल्यूमनर एपिथेलियम। और ये बेटा सीलिएटेड कॉल्यूमनर एपिथेलियम पूरे फेलोपियन ट्यूब के पास पाए जाते हैं, ठीक है। काम क्या होता है वो ध्यान से सुनो। अब क्या होता है, जैसे ओवरी है, ठीक है, अब ओवरी को ओवा निकालना है, तो ये जो, जो आपका फिम्ब्री होता है ना, ये फिम्ब्री आजा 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 तेरे बच्चे खा लूं, ठीक है, तो वो ऐसे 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 सहलाती रहती है, और जैसे ही ओवा यहाँ पर आया, इसके सीलिएटेड जो एपिथेलियम होते हैं उसको पकड़कर खींच लेते हैं, ठीक है। उसके बाद फिम्ब्री इस फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होते हैं, यहाँ पर क्या पाया जाता है, सीलिएटेड कॉल्यूमनर एपिथेलियम होता है, सीलिएटेड कॉल्यूमनर एपिथेलियम होता है विच ट्रैप द ओवा। क्या करता है ये, ओवा को ट्रैप कर लेता है, ठीक है। समझ आ गई बात, डन हो गई। नंबर वन का पार्ट मेरे बच्चों को क्लियर हुआ ना, कौन सा एपिथेलियम है, क्या काम होता है, वैसे सहलाती रहती है, आजा आजा आजा, तू निकालेगा ओवा मैं तुझे कैच कर लूंगा, ठीक है। तो वो उसको सहलाती रहती है, आजा आजा, ठीक है। कैसे, सीलिया, सीलिया का काम क्या होता है, सीलिएटेड एपिथेलियम का काम क्या होता है, ग्यारहवीं वाले बच्चों को पढ़ाया है मैंने, कोई बात नहीं, बारहवीं वालों को भी बता रही हूँ। सीलिएटेड का काम होता है किसी भी चीज को धक्का मार मार के आगे ले जाना। अब आपका ओवा पहुंच गया यहाँ, अब ये जो सीलिएटेड एपिथेलियम है धक्का मारेंगे और उसे आगे भेजेंगे। ओवा के पास कोई मोटाइल स्ट्रक्चर नहीं है तो वो उसको चलना तो चाहिए ना, उसको आगे तो बढ़ेगा ही, ऐसे थोड़ी रहेगा यार। तो वहां पर जो आपकी फेलोपियन ट्यूब होती है वहां पर आपके पास होते हैं कॉलमनर सीलिएटेड एपिथेलियम जो ओवा को धक्का मारने का काम करते हैं, क्योंकि सीलिएटेड एपिथेलियम का काम ही है ये मेरे बच्चों। समझ आई बात। उसके बाद नेक्स्ट काम क्या है वो देखो। नेक्स्ट काम है ओके, नाउ ये वाला स्ट्रक्चर देखो, क्या तुम्हें ये फनल जैसा दिखाई देता है? क्या तुम्हें ये फनल जैसा दिखाई देता है? हाँ मैम, हमें फनल जैसा दिखाई देता है। इस स्ट्रक्चर को हम कहते हैं बच्चों, थोड़ा ऊपर और लिखूंगी, इस स्ट्रक्चर को हम कहते हैं number two structure is the infundibulum, ठीक है। ये क्या होता है? इनफंडिबुलम। इनफंडिबुलम और पढ़ा आप लोगों ने नर्वस सिस्टम में, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है ये, दोनों इनफंडिबुलम में आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इनफंडिबुलम क्या स्ट्रक्चर होता है? इनफंडिबुलम होता है आपका फनल शेप, ठीक है। इनफंडिबुलम क्या होता है बच्चों? फनल शेप का स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। इसकी एंटीरियर ओपनिंग को हम कहते हैं, एंटीरियर ओपनिंग को हम कहते हैं क्या? ऑस्टिया, ठीक है। क्या कहते हैं? ऑस्टियम। किसको कहते हैं मैम? जरा Diagram में बताओ। देखो ये जो ओपनिंग आपको दिखाई दे रही है ना, जहां से ओवा एंट्री करेगा, इस ओपनिंग को हम कहते हैं बच्चों ऑस्टिया, ठीक है। This is called as ostia. So the infundibulum catch the ova from the area of fimbriae, ठीक है। समझ में आई बात? डन हो गई इतनी बात। सो, यहाँ पे लिख दूं, it will, ध्यान से देखना, it will catch ova from, from fimbriae. थोड़ा गिचपिच हो गया पर देखो मेरे बच्चों ध्यान से, है ना, ओवा को कैच करता है फिम्ब्री वाले एरिया से, ठीक है। अब आते हैं हम लोग यहां से, यहां पे बना रही हूँ क्योंकि वहां बहुत गिचपिच हो गया, ठीक है। थर्ड एरिया जो हमको बताना है वो एक सॉलिड एरिया है जिसे हम कहते हैं एम्पुला। एम्पुला का मतलब ही होता है यार, समझे बात को, ध्यान से सुनो। एम्पुला का तो मतलब ही है क्या? एम्पुला का मतलब है सॉलिड एरिया, ठीक है। जो मोटा तगड़ा पार्ट होता है उसको कहते हैं हम लोग एम्पुला, ठीक है। ये एम्पुला है, ये आपका फिम्ब्री, इनफंडिबुलम, ये एम्पुला। ये कैसा हिस्सा होता है बच्चों? सॉलिड एरिया होता है, मोटा एरिया, मोटा। डन हो गई, समझ आ गया बात। नाउ अब आपको ध्यान से देखना है। देखो ये जो नैरो पोर्शन आपको दिखाई दे रहा है, ध्यान से देखो, ये जो नैरो पोर्शन आपको दिखाई दे रहा है इसे हम कहते हैं इस्थमस, ठीक है। इस्थमस का ज्योग्राफी में टर्म ये होता है कि it is a narrow passage which connect two things. समझ में आई बात? इस्थमस का जो आपका ज्योग्राफी होता है उसमें एक टर्म होता है, it is the narrow passage, ठीक है। ये क्या होता है बच्चों? नैरो पैसेज होता है। क्या होता है? नैरो पैसेज होता है, जो क्या करता है बच्चों? कनेक्ट्स, ठीक है। किसको कनेक्ट करता है? Connects, connects what? Ampulla, ampulla to uterus. समझ आ गई बात? तो यूट्रम लिख दिया, देखो तो मुझे, एम्पुला टू यूट्रस, ठीक है। ओके, नाउ और क्या होता है इसका फंक्शन बताओ। इस्थमस का फंक्शन, ये आपका एम्पुला वाला एरिया, ठीक है। इस्थमस का फंक्शन देख रहे हैं हम लोग। इस्थमस का फंक्शन होता है, इस्थमस का फंक्शन क्या होता है? इस्थमस का फंक्शन होता है फर्टिलाइज्ड एग को आगे बढ़ाना, फर्टिलाइज्ड एग, एग को आगे बढ़ाकर यूटरस को यूट्रस को देना। It will deliver the fertilized egg to the uterus. लिख दिया, लिख दिया, समझ आया आपको क्या बोला मैंने? This is the fimbriae, this is the infundibulum, this is the ampulla. Ampulla is a swollen area. पूरे Biology में कहीं भी एम्पुला शब्द इस्तेमाल होगा तो वहां पर आप सॉलन एरिया लिखोगे। समझ में आ गई बात? और एम्पुला और इस्थमस के बीच में फर्टिलाइजेशन होता है एम्पुलरी इस्थमस जंक्शन में। ठीक है, लिख दूं यहाँ पे, लिख दूं यहाँ पे, लिख दूं, देखो लिख रही हूं मैं, क्या जल्दी आओ इधर देखो, यहाँ पे लिख रही हूं मैं, फर्टिलाइजेशन एरिया है, ये फर्टिलाइजेशन एरिया है। और आपके NEET में फर्टिलाइजेशन का एग्जैक्ट एरिया का भी सवाल आ सकता है, फिर मुझे मत बोलना मैडम आपने बताया नहीं। एम्पुला और इस्थमस के बीच में फर्टिलाइजेशन होता है। लिख दूं मैं, लिख दूं मैं, ampullary isthmus junction, ampullary isthmus, isthmus junction. समझ आ गई रे? समझ में आई बात बच्चों मेरी? क्या बोल रही हूं मैं? फर्टिलाइजेशन का सवाल आ सकता है आपसे, एग्जैक्ट लोकेशन बताओ फर्टिलाइजेशन कहाँ है, तो एम्पुलरी इस्थमस जंक्शन में। तो फर्टिलाइजेशन हुआ तो isthmus will pass the fertilized egg, और अगर नहीं हुआ तो इस जो फाइगोसाइटोसिस एक्शन से ओवा वहीं खत्म हो जाता है। ठीक है, उसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। ठीक है, समझ आ गई बात, डन हो गया, इस्थमस का भी फंक्शन क्लियर हो गया। Fallopian tube we have done, we have done with the fallopian tube. I don't think so कि इसमें कुछ और चीज बची होगी। ठीक, आइए अब नोट्स पढ़ लेते हैं, वो नोट्स पढ़ लेते हैं। चलिए देखिए, यहाँ पर मैं लेबल करके सिखाऊं क्या यार, चलो सिखा देती हूँ मेरे बच्चों को। ये जो पोर्शन आपको दिखाई दे रहा है, ये this is called as infundibulum. ये क्या कहला रहा है बच्चों? इनफंड, बहुत ही छोटा लिखा मैंने। ये जो पोर्शन आपको दिखाई दे रहा है, थोड़ा बड़ा लिखूंगी मैं, इसे हम कहते हैं इनफंडिबुलम। थोड़ा बड़ा लिख रही हूं देखो, इनफंडिबुलम। ठीक है, एक एक स्ट्रक्चर जो मैंने लगाया है वो सिर्फ आपके लिए लगाया है ताकि दिल तक आवाज जाए। ठीक है, उसके बाद ये वाला एरिया क्या कहलाता है बच्चों? This is called as ampulla. ये क्या है आपका एम्प्यूला, ये है आपका इस्थमस। ठीक है, इस्थमस, ओके। ये है आपका यूट्रस का फंडस पार्ट। ठीक है, ये है यूट्रस की बॉडी पार्ट, इसके बारे में हम अभी डिटेल में बात करेंगे। ठीक है, सो ये हुआ पूरा स्ट्रक्चर। आओ हमने फेलोपियन ट्यूब एसेसरी सिस्टम में कंप्लीट कर लिया है। एसेसरी सिस्टम में what you have to learn, ठीक है, आपको पढ़ना है एक पेयर फेलोपियन ट्यूब। फेलोपियन ट्यूब के तीन हिस्से कौन कौन से पढ़ते हैं बताओ, यहाँ पे लिखूं क्या? आई डोंट थिंक सो, लिखा होगा शायद, लिखा है, लिखा लिखा है, तो मैंने लिख रही हूँ क्या क्या होता है फेलोपियन ट्यूब का पार्ट, फट से फट से फट से फट से। अब आपको यहाँ पर थोड़ा कंफ्यूजन हो सकता है। देखो एनसीईआरटी में जो शब्द लिखे हुए हैं, नॉर्मली हम कहां से लेबल करते हैं madam? Number one fimbriae, number two infundibulum, number three ampulla, number four isthmus. यहां पर आपकी कहानी को मैं घुमाना चाहती हूँ, गौर से देखो दया, दरवाजे के पीछे क्या है। देखो क्या है, आपकी इस, आपका जो एनसीईआरटी है वो क्या बोलता है, आपकी एनसीईआरटी में ना इस्थमस को नंबर वन माना गया है, वो यहां से लेबल कर रहा है और हम यहां से लेबल कर रहे हैं। कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। NEET में ये सवाल आ सकता है कि बताइए कि फेलोपियन ट्यूब कहां से शुरू होती है, तो इस्थमस, एम्पुला, इन्फंडिबुलम और आपका फिम्ब्री, और हम यहां से कर रहे हैं ऐसे जहां से ओवा जा रहा है, पर आपकी एनसीईआरटी में उल्टा दिया हुआ, आपके एनसीईआरटी में यहां से दिया हुआ है। Please listen to me very carefully मेरे लल्ला, नहीं तो काम जो है काम गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। और एसेसरी सिस्टम में हमको यूट्रस पढ़ना है, यूट्रस बचा हुआ है अभी हमारा, वेजिना बचा है और एक्सटर्नल जेनिटेलिया। तो we have done with this ना, ये पढ़ लिया हम लोगों ने, ठीक है। आगे देखो सेल्पिंजेस, ठीक है, oviduct, fallopian tube, uterine duct, ठीक है, सेल्पिंजेस कुछ भी कह सकते हैं। इसको फेलोपियन ट्यूब कहते हैं क्योंकि इसको सबसे पहले फेलोपियो ने पढ़ा था, पढ़ाया था। अब जैसे मान लो अगर शिप्रा ने पढ़ा होता तो सिलिपियो नाम रख देते उसका, तो इसको हम कहते हैं सिलिपियन डक्ट, नहीं शिप्रियन डक्ट, ठीक, व्हाटएवर, तो जो साइंटिस्ट पढ़ा उसके नाम पर है यार, ठीक है। कितना है इसका फेलोपियन ट्यूब का length important, length important. NCERT को ना बड़ा पता नहीं क्या प्यार है लेंथ वेंथ से, पर आपको लेंथ तो पढ़ना ही पड़ेगा, उसके लिए कोई वो नहीं है आपके पास। लेंथ है टेन टू ट्वेल्व सेंटीमीटर। किससे लाइन होती है पूरी फेलोपियन ट्यूब, किससे लाइन होती है? पूरी फेलोपियन ट्यूब लाइन होती है सिंपल सीलिएटेड कॉल्यूमिनर एपिथेलियम से। इसके सीलिया से बायलेटरल मूवमेंट होता है। भाई ये क्या होता है मैडम बायलेटरल? ऐसा ऐसा, ठीक है, this is called as bilateral movement. इधर भी चले जाओ, इधर भी चले जाओ, ठीक है। The extend from the periphery of each ovary to the uterus, ठीक है, आपकी ओवरी से यूट्रस की ओर पाई जाती है, ठीक है। सो ये इंटरनल ऑस आपको समझ में आ रहा है, यूट्रस टू सर्विक्स, और एक्सटर्नल ऑस होता है सर्विक्स टू विजाइना, ठीक है। चलो बाकी ये स्ट्रक्चर हो चुका है हमारा, आगे देखते हैं। बहुत भयंकर, बहुत भयंकर Diagram लगा है, मजा आ जाएगा। देखो सबसे पहले स्ट्रक्चर जो होता है wide broad shape funnel shape opening, infundibulum. Infundibulum जिस जगह पर खुलता है इसे कहते हैं ऑस्टिया, ठीक है। और ये ओवरी के ऊपर ऐसा हुड बनाता है, ये ओवरी आपके ऐसे हुड बनाता है, ठीक है, छाता, ओके। एजेस ऑफ इनफंडिबुलम के पास होते हैं फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस, जिन्हें हम क्या कहते हैं, फिम्ब्री, ठीक है। उसके बाद इनफंडिबुलम के पास ऊपर होता है एक वाइडर पार्ट, चौड़ा पार्ट, जिसे कहते हैं एम्पुला, और उसके बाद लास्ट पार्ट होता है इस्थमस। हम इधर से पढ़ रहे हैं, एनसीईआरटी उधर से पढ़ी। Junction of isthmus and ampulla is called as ampullary isthmic junction of the fallopian tube, represent the actual site of fertilization. Note में समझ में आया ना, शिप्रा मैम ने तुम्हारी नोट में क्यों लिखा है? <laughs> आप कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, नोट में इसलिए लिखा गया है कि इंपॉर्टेंट है और आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन आ, आ सकता है। फिर मुझे बोलियो मत कि मैडम आपने बताया नहीं, मैडम आप बता देती तो बन जाता हमसे। Actual site of fertilization is the ampullary isthmus junction, ठीक। चलो आगे बढ़े, देखते हैं।
ओवरी हो गया, ओके ठीक है, चलो डंगो। This is the ampullary isthmus junction, this is the infundibulum, this is the ampulla, ठीक। आगे बढ़ते हैं। अब हमारा जो नेक्स्ट एसेसरी पार्ट है बच्चों वो है यूट्रस। यूट्रस, यूट्रस, चलो शुरू करें। यूट्रस डन हो गई ना इतनी बात, आ जाओ बच्चों। So we have done with the fallopian tube, we have done with the ovary, now we are going to start with what? We are going to start with the uterus. Uterus, uterus, गर्भाशय कहते हैं इसको। जो लोग भी ये कहते हैं मैं तुम्हारे बच्चे की माँ बनने वाली हूँ, ठीक है, मेरे पेट में तुम्हारा बच्चा पल रहा है, पेट में बच्चा नहीं पलता रे ना, पेट में बच्चा नहीं पलता, बच्चा पलता है गर्भाशय में, ठीक है। और लोग कहते हैं कि मेरे गर्भ में तुम्हारा बच्चा पल रहा है, देन इट इज ओके, ठीक है। गर्भ को हम कहते हैं वोम्ब, क्या कहते हैं? वोम्ब। और मॉडर्न जो Biology में कोई लड़की किसी के बच्चे की माँ बनने वाली है तो वो ये भी कह सकती है कि मेरे हाइस्ट्रा में तुम्हारा चाइल्ड है, तो यूट्रस को हम हाइस्ट्रा भी कहते हैं। समझ आई बात? डन। बहुत सारे लोग यूट्रस को इन्फेक्शन होने के बाद निकलवा देते हैं, ठीक है। लोग कहते हैं बड़ा ऑपरेशन कराया, बड़ा ऑपरेशन कराया। बड़ा ऑपरेशन का मतलब ये है कि अगर आपने यूट्रस को निकलवा दिया, गर्भाशय को निकलवा दिया है, कोई इन्फेक्शन हो जाता है, फीमेल को इन्फेक्शन हो जाता है इसमें, तो रिमूवल ऑफ यूट्रस, ध्यान से सुनो, रिमूवल ऑफ यूटरस, यूट्रस क्या कहलाता है? यूट्रस का रिमूवल कहलाता है हाइस्ट्रेक्टोमी, ठीक है। Okay, removal of uterus is called as hysterectomy, important question है, ठीक है। अब हम लोग पढ़ते हैं कहानी जो आज मुझे सुनानी, ठीक है, शुरू करें। इसके लिए I know मुझे अगर यहाँ पे जगह मिलेगी, जगह नहीं है यार, चलो आगे वाले किसी भी स्ट्रक्चर में मुझे जगह मिलेगी, देन इधर आ, मैं देख रही थी कहीं नहीं है जगह, मुझे नया ही बनाना पड़ेगा। चलो कोई बात नहीं, मैं नया बना लूँगी, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, टिंग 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 टिंग, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं, इतना लिख रही हूँ तो अब मेरे, मैं ये मान रही हूँ कि आपको सब आने लगा होगा। चलो देखते हैं क्या कहानी बता रही हूँ मैं। यूट्रस एक इन्वर्टेड पियर शेप स्ट्रक्चर है, ठीक है। यूट्रस एक इन्वर्टेड पियर शेप स्ट्रक्चर है, ठीक है। ये मैं ऐसा बनाती हूँ ना, मुझे आगे का मतलब नहीं है। यूट्रस एक इन्वर्टेड पियर शेप स्ट्रक्चर होता है। पियर कैसा होता है? अरे नाशपाती खाई है ना तुमने, ऐसी होती है, ऐसी, उल्टा कर दो तो कैसी हो जाएगी, ऐसी, ठीक। तो ये एक इन्वर्टेड पियर शेप स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। अब यहाँ क्या है इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे, ठीक है। अब यहाँ की कहानी खत्म, फेलोपियन ट्यूब की कहानी खत्म, अब यूट्रस की कहानी शुरू, ठीक है। इसलिए मैंने फेलोपियन ट्यूब को बहुत सुंदर नहीं बनाया, ठीक। अब सबसे पहला पोर्शन जो यूट्रस का होता है, ध्यान से समझो, ये ऐसा थोड़ा ऊंचा सा होता है। इस पोर्शन को हम कहते हैं बेसिकली यूट्रस के तीन पार्ट हैं, पार्ट्स, दो पार्ट है सॉरी, ठीक है। पार्ट्स ऑफ यूट्रस, ठीक है, पार्ट्स ऑफ, पार्ट्स ऑफ यूट्रस, ठीक है। यूट्रस के दो पार्ट होते हैं, ठीक है। एक है इसका एक है इसका फंडस पार्ट, फंडस, और एक है इसका बॉडी पार्ट, ठीक है। बॉडी मैडम ई का होता है, ई का होता है। चलो ये जो पोर्शन आपको दिखाई दे रहा है सो ऊंचा सा, इसको हम कहते हैं फंडस। इसे हम क्या कहते हैं बच्चों? फंडस, ठीक है। क्या होता है fundus? Fundus connects the fallopian tube to the, fundus is the part which connects the fallopian tube to the, to the body part of the uterus, ठीक है। क्या बोला मैंने? Fundus is the first part of the uterus, it connects the, ध्यान समझना, it connects the, it connects what? It connects the fallopian tube to the body part और कार्पस पार्ट ऑफ द यूट्रस, ठीक है। समझ आई बात? आगे देखते हैं क्या बोल रही हूं मैं। नाउ फंडस के साथ कहानी है, ध्यान से सुनो जो मैं बोल रही हूँ। फंडस के साथ कहानी ये है, क्या बोला मैंने, इधर देखो, फंडस के साथ कहानी ये है कि ये जो होता है it is the best site for the implantation, best site for implantation, ठीक है। इम्प्लांटेशन के लिए बहुत साइट अच्छा होता है, ठीक है। इम्प्लांटेशन क्या होता है? जब आपका एम्ब्रियो, जब ब्लास्टोसिस्ट एक स्टेट होती है, जब वो यूट्रस पे जाकर ऐसे चिपक जाता है, पढ़ेंगे उसको हम लोग, फर्टिलाइज हो गया, कुछ सेल डिवीजन हो गया, उसके बाद आप पर ये जो पार्ट होता है, ये जो बॉडी पार्ट होता है यूट्रस का, it is the, uh, it provide, provide perfect, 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 perfect area for implantation, ठीक है। इम्प्लांटेशन के लिए ये वाला पार्ट एरिया प्रोवाइड करता है, बच्चा अच्छे से फंसे रहे, ठीक है। आप समझो मेरी बात, डन हो गया, दो पार्ट हो गए, डन। अब यूट्रस की बेटा है तीन लेयर, ठीक है। यहाँ पे देखो दो पार्ट हो गए, ये क्या होता है पार्ट्स ऑफ यूट्रस समझ में आया। दूसरा हम बात करते हैं लेयर्स ऑफ यूट्रस, यहाँ लिख रही हूं मैं, ध्यान से देखो। दूसरा we are going to talk about the layers of uterus. Uterus गर्भाशय की कितनी लेयर होती हैं, ध्यान से देखो मेरी बात, नहीं तो काम गड़बड़ जाएगा। सबसे बाहर वाली लेयर, सबसे बाहर वाली लेयर को हम कहते हैं पेरीमेट्रियम, ठीक है, पेरीमेट्रियम, ओके। सेकंड वाली लेयर को हम कहते हैं मायोमेट्रियम, मायोमेट्रियम, ठीक है। और third and most important layer को हम कहते हैं एंडोमेट्रियम। ध्यान से सुनो रे, second and third most layer को हम कहते हैं endometrium. Done, perimetrium, myometrium, endometrium. ध्यान से सुनो मेरी बात, क्या बोल रही हूं मैं, तीन लेयर है हमारे पास, सब लोग सुनो मेरी बात, ठीक है। अब यहां से देखो ऐसा, टिंग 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 टिंग, ठीक, सब लोग ध्यान से देखो, तीन लेयर है हमारे पास। मैं आपको पहले थोड़ा सा कलर से समझाती हूँ। देखो सबसे थोड़ा और पतला लेती हूँ, सबसे बाहर वाली लेयर दिख रही है, it is visible और नॉट, आई डोंट नो, इसको लेती हूँ, ठीक है। सो सबसे बाहर वाली जो लेयर होती है बच्चों, ये देखो, इसे हम कहते हैं पेरीमेट्रियम। फिर जो इसके बीच वाली लेयर होती है इसे हम कहते हैं myometrium, myometrium, this is the myometrium, ठीक है। और जो सबसे अंदर वाली लेयर होती है इसे हम कहते हैं एंडोमेट्रियम। लेबल कर दूं क्या इसको? ये देखो, ये देखो, तीन लेयर बनाई है मैंने यूट्रस की। क्लियर हो रहा है कि नहीं हो रहा है? ये वाला मिटा दूं क्या? I hope कि ये आपका हो गया होगा। मैं इसको मिटाने की मिटाना मिटाना चाहती हूं मैं, ठीक है ना, ये डन है, ठीक है। सो यूट्रस में तीन लेयर होती हैं। यूट्रस को हम हाइस्ट्रा भी कहते हैं, इसकी तीन लेयर होती है। बाहर वाली लेयर का, सबसे पहली लेयर का नाम होता है पेरीमेट्रियम, पेरीमेट्रियम, ठीक है। पेरीमेट्रियम में क्या क्या पाया जाता है वो देखो सबसे पहली बार। ओके, नाउ सबसे पहली लेयर हम देख रहे थे पेरीमेट्रियम। पेरीमेट्रियम में कौन सा टिश्यू पाया जाता है? इसमें पाया जाता है सिंपल स्क्वैमस एपिथेलियम, ठीक है। ये आपको याद होना चाहिए। सिंपल स्क्वैमस एपिथेलियम क्या होता है? कुछ नहीं होता है यार, ऐसी ऐसी सेल्स होती हैं, बस हो गया, कुछ नहीं होता। ये इस टाइप की सेल से बना होता है, डन। उसके बाद सेकेंड जो लेयर है बच्चों, very very important, very very important, दूसरी लेयर को हम कहते हैं मायोमेट्रियम। मायोमेट्रियम क्या होती है? ध्यान से देखो, मायोमेट्रियम बनी होती है स्मूथ मसल से। ध्यान से देखना, पहली बात ये बनी होती है स्मूथ मसल। स्मूथ मसल क्या होती है? देखो ये कहानी लड़के तो नहीं समझ पाएंगे क्योंकि लड़कियों के, लड़कों के पास यूट्रस नहीं, पर लड़कियां समझो। तुम अपना मन करता है कि आज यूट्रस को ऐसे नचा लो, टिन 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 टिन, ऐसे नचवा सकती हो क्या? तुम अपने यूट्रस को अपनी इच्छा के अनुसार हिला सकती हो क्या? नहीं। तो स्मूथ मसल जो होती हैं, they are चिकनी मांसपेशियां, इनको हम अनैच्छिक मांसपेशियां कहते हैं। ये इनवॉलेंट्री होती हैं, आपके विल के अंदर कंट्रोल, विल के अंडर कंट्रोल नहीं होती हैं ये मसल, ये आपके जो है अपनी इच्छा के अनुसार काम करती है, ठीक है, अपनी इच्छा के अनुसार कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स होती है बच्चों। तो ये मसल जो होती है ये स्मूथ मसल का बना है। और आपको star point, star point, star point, star point, strongest muscle of human body, strongest muscle of female body, ठीक है, फीमेल बॉडी की स्ट्रॉन्गेस्ट मसल है, ये आपको पता होना चाहिए। आपको पता है बच्चे को डिलीवर, बच्चे को पकड़े रखने के लिए वो बहुत फोर्स लगाती है, बहुत ज्यादा दम लगाती है, और बच्चे को डिलीवर करने के लिए 400 न्यूटन का फोर्स लगता है। समझ आई बात? तो strongest muscle of human body. अंदर की बात करते हैं हम लोग, थर्ड लेयर जो है वो है आपकी, थर्ड लेयर को हम कहते हैं एंडोमेट्रियम, ठीक है, थर्ड लेयर को हम कहते हैं एंडोमेट्रियम। एंडोमेट्रियम में ही आपको हमेशा साइक्लिक चेंजेस देखने के लिए मिलेंगे, ठीक है। एंडोमेट्रियम में ही पहला पॉइंट, इसमें आपको साइक्लिक चेंजेस देखने के लिए मिलेंगे। ये लेयर हमेशा अपने हिसाब से चेंज होती रहती है। एंडोमेट्रियम के बेसिकली दो हिस्से होते हैं, ठीक है। पहला हिस्सा को हम कहते हैं, एंडोमेट्रियम के दो हिस्से होते हैं, ठीक है। The outer part of the endometrium is called as stratum basal, और अंदर वाले को हम कहते हैं स्ट्रेटम फंक्शनल, ठीक है। एंडोमेट्रियम के दो पार्ट होते हैं। एंडोमेट्रियम जो अंदर लेयर होती है वो दो भागों में विभाजित होती है। बाहर वाले लेयर को हम कहते हैं स्ट्रेटम बेसल, ठीक है, बेसिलिस भी कह सकते हैं, और अंदर वाली को हम कहते हैं स्ट्रेटम फंक्शनल, स्ट्रेटम फंक्शनल।
फंक्शनल, ठीक है, स्ट्रेटम फंक्शनल। अब स्ट्रेटम बेजल देखिए, ध्यान से देखिए क्या बोल रही हूं मैं। स्ट्रेटम बेजल ये बाहर की ओर होती है, स्ट्रेटम बेजल कहाँ की ओर होती है, बाहर की ओर होती है, ठीक है। एवरी मंथ, यहाँ पे लिख रही हूं इसके बारे में, एवरी मंथ ये रीजनरेट होती है, एवरी मंथ, एवरी मंथ ये रीजनरेट होती है, ठीक है। एवरी मंथ ये रीजनरेट होती है, काहे के लिए? Every month regenerate to form, to form stratum functionale. अब यहां पर आपको समझना है क्या बोला मैंने भैया, एंडोमेट्रियम जो होती है इसके दो हिस्से होते हैं, एक होता है आपका स्ट्रेटम बेजल, ठीक है, बेसिलिस भी कह सकते हैं इसको हम, और एक होता है स्ट्रेटम फंक्शनैलिस, स्ट्रेटम फंक्शनैलिस, ठीक है। स्ट्रेटम बेसिलिस क्या करती है, स्ट्रेटम फंक्शनल को बनवाती है, फॉर्म्स, फॉर्म्स स्ट्रेटम फंक्शनल, ऐसा लिख दिया है। ये क्या करती है बताओ, ये जो अंदर वाली लेयर, ध्यान से सुनना मेरे बच्चों, सबसे जो इंटरनल वाली लेयर होती है this is called as stratum functionale, ठीक है। स्ट्रेटम फंक्शनल जो होती है ये शेड आउट होती है, शेड आउट होती है, शेड आउट, ठीक है, shed out, आ, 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 shed out in menstruation, ठीक है, ओके, शेड आउट होती है इन द मेंस्ट्रुएशन। डन। समझो बात को, क्या बोला मैंने, बाहर वाली पेरीमेट्रियम सिंपल स्क्वैमस एपिथेलियम, बीच वाली myometrium smooth muscle, strongest muscle, बहुत स्ट्रॉन्ग कॉन्ट्रेक्शन ये देती है। अंदर वाली एंडोमेट्रियम, एंडोमेट्रियम के दो पार्ट, बाहर वाला स्ट्रेटम बेजल, इसका काम है सिर्फ अंदर वाले को बनाना, स्ट्रेटम फंक्शनल को बनाना, और हर मंथ में ये नई बनाती है ताकि ये नई खुद बनेगी तो नया ये एंड आपका फंक्शनल बना पाएगी। फंक्शनल क्या होती है, फंक्शनलिस्ट जो होती है ये बेसिकली ये लेयर अगर इंप्लांटेशन हुआ तब तो शेड आउट नहीं होगी, पर अगर नहीं हुआ, बच्चा नहीं आया यहाँ पे, तो ये लेयर मेंस्ट्रुअल साइकिल में बाहर हो जाती है। तो ये हर महीने साइक्लिक चेंज शो करती है, ठीक है। अब ये मोटी और पतली किस पर डिपेंड करता है कि किसी का मेंस्ट्रुअल साइकिल ज्यादा है, कम है, जल्दी आ रहा, देर आ रहा, उस पर ये डिपेंड करती है। कभी कभी बहुत मोटी हो जाती है, कभी कभी पतली रहती है, ठीक है। नाउ ये हो गया यूट्रस। नाउ एक चीज और बता दूं मैं आपको, क्या बता रही थी मैं, हाँ, यूट्रस जो होता है वैसे तो ये 60 ग्राम का होता है, पर जब ये इम्प्लांट कर सकता है, ये जब ये बच्चा रखता है तो ये 500 ग्राम, मतलब पूरा वेट जो होता है इसका ये 500 ग्राम तक का हो सकता है। डिपेंड करता है कि बच्चा कितना बड़ा है, वैसे इसका 60 ग्राम तक मिनिमम वेट होता है, ठीक है। नाउ आगे बढ़ते हैं, this is the uterus. Uterus की डिटेल पढ़ लें हम लोग ताकि थोड़ा आपको अच्छा लगे। बस यूट्रस में इतना ही पढ़ा था यूट्रस का। अच्छा एक चीज और मैं बता देती हूँ, जैसे कि आप लोग, लोग ऐसा कहते हैं टीटी, ठीक है, ओवेक्टॉमी, ये सुन, सुनो बात को ध्यान से, इस पॉइंट को सुनो। ओविडक्ट, इसको हम आ, जैसे इसको हम क्या कहते हैं, फेलोपियन ट्यूब कहते हैं। तो अगर हम इसको रिमूव करा देते हैं, फेलोपियन ट्यूब को रिमूव कराने के लिए हम क्या कहते हैं इसको सेल्पिंजेक्टॉमी, या इसी को हम कहते हैं ओवेक्टॉमी, इसको हम कहते हैं, अम, ट्यूबेक्टोमी, सॉरी, ठीक है, इसी को हम कहते हैं ट्यूबेक्टोमी, ठीक है। तो अगर ये सवाल भी आए तो आपको बनना चाहिए टीटी। लोग आपकी जो मम्मियाँ होती हैं वो कहते हैं टीटी करा लिया हमने ऑपरेशन, ठीक है। ये क्या होती है? फीमेल नसबंदी, फीमेल नसबंदी। मेल की नसबंदी का नाम क्या होता है? वैसेक्टोमी। वैसे ही फीमेल की नसबंदी का नाम होता है ट्यूबेक्टोमी। You should remember. Tubectomy में हम क्या कहते हैं, यहाँ से फेलोपियन ट्यूब को काट देते हैं और उसे टाई कर देते हैं, ठीक है। ओके, फेलोपियन, सॉरी कहाँ लगा दिया यार मैंने, ठीक है। फेलोपियन ट्यूब को यहाँ से काट कर टाई कर दिया जाता है ताकि ओवा निकले भी तो यहाँ नहीं जा पाए। डन, फर्टिलाइजेशन नहीं हो, डन हो गई इतनी बात। आगे बढ़ते हैं, चलिए ये मेरे को बताना था। यूट्रस कहाँ गया? यूट्रस, यूट्रस कहाँ पाया जाता है? यूट्रस होता है पियर शेप का, पाया जाता है यूरिनरी ब्लैडर्स के पास, ठीक है। ये लिगामेंट से अटैच रहता है जिसे हम कहते हैं पेल्विक वॉल से अटैच रहता है। देखो याद रखो, आ, uterus attach with the abdominal cavity is called as mesometrium. Mesovarium structure है ओवरी का एब्डोमिनल कैविटी से अटैच होना, मीजोमेट्रियम स्ट्रक्चर है यूट्रस का एब्डोमिनल कैविटी से अटैच होना, ठीक है। In human female, human female जो होता है उसके पास एक ही, ऐसा देखो ध्यान सुनो, ह्यूमन फीमेल के पास यूट्रस में एक सिंगल कैविटी होती है, ठीक है, और इसे हम कहते हैं सिंप्लेक्स यूट्रस, ठीक है, सिंप्लेक्स। कंगारू जो होता है ना उसके पास दो दो गर्भाशय होते हैं, इसको कहते हैं बाई डुप्लेक्स या डुप्लेक्स यूट्रस। बीच से पार्टीशन होता है, दो बच्चे एक बार में फंसा सकते हैं, ठीक है। So look at this, so this is the endometrium, myometrium and, uh, बाहर वाला दिया नहीं हुआ है, ठीक है, which is the perimetrium. Done. Dimension देखो seven into five into three centimetre, weight is sixty gram in non pregnant female, pregnant है तो पाँच सौ ग्राम का हो सकता है। तीन लेयर इसमें पाई जाती हैं, ये देखो पेरीमेट्रियम, मायोमेट्रियम, एंडोमेट्रियम लिखा हुआ है ना। आगे बढ़ते हैं, देखो ध्यान से। एंडोमेट्रियम, एंडोमेट्रियम सबसे अंदर वाली लेयर होती है, ठीक है, और ये ग्लैंडुलर लेयर होती है। ग्लैंडुलर लेयर क्यों है, क्या काम करती है, ये मेंस्ट्रुएशन साइकिल में पढ़ेंगे, ठीक है। स्टेटम बेसल, इसके दो पार्ट होते हैं, बाहर वाला पार्ट बेसल होता है, इसका जो थिकनेस होता है वो पॉइंट फाइव एम एम होता है, और इसमें बहुत सारे आर्टीरियल्स पाए जाते हैं, ब्लड सप्लाई होती है, और इसका काम बेसिकली जो यहाँ नहीं लिखा है वो मैं आपको बता रही हूँ, वो स्ट्रेटम फंक्शनलिस मतलब अंदर वाली लेयर को बनाने का काम करता है, ठीक है। इसके अंदर जो स्ट्रेटम फंक्शनलिस होता है इसके अंदर भयंकर वाली ब्लड वेसल्स होती हैं, इसके अंदर भयंकर वाले कनेक्टिव टिश्यूज होते हैं, ठीक है, और इनकी भी लाइनिंग सिंपल कॉल्यूमिनर एपिथेलियम से बनी हुई होती है। थिकनेस is point five M M, point four five, four point five M M, sorry, ठीक है, फोर पॉइंट फाइव एम एम इसकी, पॉइंट फाइव एम एम इसकी, ये इसको बनाती है। जब समय आएगा तो ये शेड आउट होकर बाहर हो जाएगी। कौन? फंक्शनलिस, ठीक है, समझ आ गई बात। So look at this, this is the myometrium, endometrium, ठीक है, ये पूरा देखो आर्टरीज की सप्लाई यहाँ पर बनी हुई है। आगे बढ़ते हैं, यूट्रस के पास, अच्छा देखो आपके, आपके अगर एग्जाम में ये क्वेश्चन आता है कि best site for the implantation is the uterus, पर यूट्रस का भी जैसे मैंने आपको बताया कि कार्पस पार्ट बताया, पर आपके एनसीईआरटी उसका डिटेल नहीं बताती, वो बोलती बॉडी पार्ट जो होता है, जो आपका फंडस पार्ट था, मैंने आपको बोला इम्प्लांट वहां होता है, पर आपकी अगर एनसीईआरटी में कार्पस या बॉडी वाला पार्ट इंप्लांटेशन के लिए बताया तो हम वही टिक करेंगे, ठीक है। So best site of the implantation is the uterus, which part? Body part और कार्पस पार्ट, ठीक है।
So uterine muscle is the strongest muscle in the body. Endometrium जो होता है उसी में साइक्लिक चेंज होते हैं। जब मेंस्ट्रुएशन होगा तो ये निकल जाएगी, नहीं होगा तो इम्प्लांट कर लेगी। जब एक महीने का समय होता है, एक मेंस्ट्रुअल साइकिल, एक मेंस्ट्रुअल साइकिल से दूसरे मेंस्ट्रुअल साइकिल में करीब 28 दिन का समय होता है, इस 28 दिन में ये नई बन जाती है, ठीक है। समझ में आई बात? डन, ओके। अगर प्रोजेस्ट्रॉन नहीं है, मेंस्ट्रुएशन साइकिल प्रोजेस्ट्रॉन की कमी की वजह से ही होता है, ठीक है, इसीलिए बच्चे का एबॉर्शन भी होता है। अगर आपके शरीर में प्रोजेस्टेरॉन नाम के हार्मोन की कमी रहेगी तो ये एंडोमेट्रियल वॉल जो बच्चे को पकड़े हुए है ये छोड़ देगी और वो खुद शेड आउट होकर बाहर हो जाएगी। इसे कहते हैं हम लोग, इसे हम लोग क्या कहते हैं, मिस्ड एबॉर्शन, ठीक है। चलो, सो एंडोमेट्रियम सबसे बाहर से पढ़ते हैं। पेरीमेट्रियम में क्या पाया जाता है? Simple squamous epithelium. मायोमेट्रियम में पाई जाती है स्मूथ मसल। एंडोमेट्रियम में पाए जाते हैं बहुत सारे ग्लैंड्स और ब्लड वेसल्स, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। फंडस, यूट्रस का सबसे ऊपर वाला part is a fundus, dome shape का होता है, ठीक है। ये ओपनिंग रिसीव करता है किसको? फेलोपियन ट्यूब के ओपनिंग को रिसीव करता है। फर्टिलाइजेशन यहाँ हो जाता है, ठीक है। इंप्लांटेशन यहाँ से यहाँ तक हो सकता है। बेस्ट यहाँ पर बच्चे को जगह मिलती है इंप्लांट होने के लिए। बेस्ट जगह कौन देता है? कार्पस या बॉडी पार्ट, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। Now last part of this lecture, चलो बच्चों आ जाओ। Last part of this lecture यहीं पे बना देती हूं मैं। यूट्रस समझ में आया आपको? यूट्रस समझ में आया आपको? यूट्रस के दो पार्ट, कार्पस और फंडस और कार्पस। फंडस में इंप्लांटेशन होता है, बेस्ट साइज जहां पे फैल सकता है बच्चों, विच इज द कार्पस, ठीक है। पर अगर आपसे क्वेश्चन आए तो आप कार्पस पे ही टिक करना, बॉडी पे ही टिक करना, और क्वेश्चन ऐसा आता नहीं है, ठीक है। So best best site of the implantation आप कार्पस पे टिक करना, ठीक है। उसके बाद मैंने आपको क्या बताया, बेस्ट साइट ऑफ इम्प्लांटेशन, इसे इसको यहाँ पे मिटा देते हैं, ठीक है। आप इसको मिटा दो नहीं तो कंफ्यूजन हो जाएगा कि मैडम क्या दो दो क्यों है, ठीक है। सो यहाँ पर आप बॉडी पे लिख देती हूँ, यहाँ पर लिख देती हूँ, यहाँ पे लिख देती हूँ स्वर्ण अक्षरों में best site of implantation, done. Best site of implantation, ये डन है ना। कार्पस आप टिक कर देना, बस डन, ठीक। आगे बात करते हैं, लेयर कितनी है? पेरीमेट्रियम, मायोमेट्रियम, एंडोमेट्रियम। एंडोमेट्रियम के कितने पार्ट है? स्ट्रेटम बेजल और स्ट्रेटम फंक्शनलिस, डन है। फंक्शनलिस को कौन बनाता है? बेजल बनाता है। मोटी और पतली कौन हो सकती है? फंक्शनल, ठीक है। अब आगे बात करते हैं हम लोग सर्विक्स की। नाउ यहाँ पर ध्यान से देखना, थोड़ा सा मैं आपको बनाने यहीं पे बना देती हूँ ताकि मेरे बच्चों को कंफ्यूजन नहीं हो। ध्यान से देखना क्या बोल रही हूँ मैं, है ना, नहीं तो समझ में नहीं आएगा। नाउ देखो यहाँ पे, अब यहाँ पर एक एक ऐसा एक एरिया होता है which is called as cervix, ठीक है। इसे हम कहते हैं सर्विक्स, डन, सर्विक्स। अब हम सर्विक्स डिस्कस कर रहे हैं, उसके बाद एक्सटर्नल जेनिटेलिया, क्योंकि बहुत बड़ा लेक्चर हो रहा है तो फिर अपन नेक्स्ट क्लास में कर लेंगे, ठीक है। सर्विक्स हो गया, और cervix will open into a tube called as vagina, ठीक है। सर्विक्स किस में ओपन होता है? वेजाइना में ओपन होता है। This is the vagina, Vagina. Done. अब सब लोग मेरी बात ध्यान से सुनना, क्या बोल रही हूं मैं। देखो यूट्रस सर्विक्स में ओपन होता है, ये देखो ध्यान से, uterus will open into the cervix. इस एरिया को हम कहते हैं एक्सटर्नल ऑस, ये पढ़ाया मैंने आपको। इस एरिया को हम कहते हैं एक्सटर्नल ऑस, ठीक है। Cervix open into the vagina, it is called as internal os, internal os, ठीक है। यहां पर एक कैनाल बनेगी जिसे हम कहते हैं सर्वाइकल कैनाल। कहां पे लिखूं यार, यहां पर एक कैनाल बनेगी जिसे हम कहते हैं सर्वाइकल कैनाल। डन है, समझ आ गई बात, cervical canal. Now cervical canal, ठीक है, ध्यान से देखो क्या बोल रही हूँ यहाँ पे, किस कलर से लिखूं, यहाँ पे लिख रही हूँ, हम्म, अलग सा ही पेज ले लेती हूँ। Cervical canal, cervical canal plus vagina को हम कहते हैं बर्थ कैनाल। क्या कहते हैं बच्चों हम लोग? Birth canal. समझ आ गई बात, डन। अब होता क्या है, ध्यान से सुनो मेरी बात। अब होता क्या है, जो सर्वाइकल कैनाल होती है इसमें बहुत थिक म्यूकस लेयर होती है, thick mucus layer, thick mucus layer, ठीक है। क्या होती है बच्चों इसमें? थिक म्यूकस लेयर पाई जाती है, ठीक है। और ये थिक म्यूकस लेयर इसी में नहीं होती है, even, even found, even found in all over uterus, ठीक है, पूरे यूट्रस में भी पाई जाती है। इसको हम पता क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं यूटेराइन मिल्क। इसे हम क्या कहते हैं बच्चों? यूटेराइन मिल्क, ठीक है। ध्यान से समझना मेरी बात को। सर्विक्स क्या होता है? Cervix is the opening of uterus, ठीक है। Cervix, this is the cervix, ठीक है। सर्विक्स ऐसा रहता है, ठीक है। Cervix is the opening of uterus into the vagina. जहां पर यूट्रस सर्विक्स में ओपन हो रहा है it is called as internal os, और सर्विक्स जहां पे वेजाइना में ओपन हो रही है it is called as external os. Internal os और एक्सटर्नल ऑस के बीच में कैनाल बनती है which is called as cervical canal. Cervical canal और वेजिना मिलकर हम कहते हैं बर्थ कैनाल, क्योंकि बच्चा जब यूट्रस से निकलेगा तो सर्वाइकल कैनाल से होते हुए वेजाइना से बाहर हो जाएगा, तो हम इसे बर्थ कैनाल के नाम से जानते हैं। वहां पर एक थिक म्यूकस की लेयर पाई जाती है ताकि बच्चा जो है आसानी से सरक कर बाहर हो जाए। इवन ड्यूरिंग द कॉपुलेशन, जब male penis get inserted into the vagina, कोई भी दिक्कत ना हो, फ्रिक्शनलेस मूवमेंट हो, इसलिए भी ये म्यूकस काम करता है। डन हो गई इतनी बात, आ जाओ बच्चों, ठीक है। इवन मैं आपको बताऊं कि जो सर्विक्स होता है, ध्यान से देखो, cervix, this area is called as cervix. आपको पता है कि जब फीमेल प्रेग्नेंट होती है तो जो सर्वाइकल, जो आपका एक्सटर्नल ऑस है वो बंद होना चाहिए। एक्सटर्नल ऑस क्या होता है? आपका सर्विक्स से वेजाइना की ओपनिंग, ये बंद होना चाहिए ताकि बच्चा कभी भी डिलीवर ना हो। इसका मतलब ये है कि सर्विक्स में के अंदर एक बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग स्फिंक्टर मसल पाई जाती है जो इसकी ओपनिंग को बंद करती है। किसी भी ओपनिंग को बंद करने के लिए हमें स्फिंक्टर की जरूरत होती है और सर्विक्स के पास एक one of the most important and strongest sphincter पाया जाता है जिससे बच्चा नीचे की ओर ना गिरे।
इसलिए जब कभी भी आप किसी प्रेग्नेंट वुमेन की रिपोर्ट देखोगे तो उसमें लिखा रहता है कि एक्सटर्नल ऑस क्लोज्ड, ठीक है, ताकि बच्चा नीचे ना गिरे, ठीक है। सर्विक्स क्या होता है? इट इज द लोअर, देखो ध्यान से, देखो ध्यान से, देखो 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 देखो, अभी क्या हो रहा है, सर्विक्स खुल गया तो बच्चा बाहर जा रहा है। बर्थ कैनाल क्या है? Cervix, cervical canal, this is the cervical canal और आपका वेजिना, इन दोनों को हम बर्थ कैनाल के नाम से जानते हैं, ठीक है। सर्विक्स एक नैरो पोर्शन होता है जो कि यूट्रस की बॉडी से ओपन होता है, और कहाँ से ओपन होता है? By internal os and vagina by the external os. मतलब यूट्रस से ओपन होगा बाय द, ये सर्वाइक्स, ये सर्विक्स है, यूट्रस आ रहा है external os, internal os sorry, और ये है वेजाइना, तो सर्विक्स ओपन हुआ वेजाइना में बाय द एक्सटर्नल ऑस, याद रखना ये, ठीक है। नाउ यहाँ पर one of the most powerful sphincter muscle पाई जाती है। Cavity of cervix is called as cervical canal और वेजिना के साथ हम इसे कहते हैं birth canal. Now this is the external os, cervix to vagina, and this is the internal os, uterus to cervix, ठीक है। आगे देखते हैं। Okay, now the lining of whole, whole uterine cavity carries a thick layer of mucus known as uterine milk. काम क्या होता है इसका, ये समझ में आया आपको? इसका काम होता है भैया फ्रिक्शनलेस मूवमेंट कराना, बच्चे की सही तरीके से, अम, जो है, अ, डिलीवरी कराना। डन हो गई इतनी बात, डन। अगर हम रिमूवल करते हैं यूट्रस का, this is called as hysterectomy, ठीक है। डन हो गई इतनी बात। So this is the cervix, ठीक है। What we have learned in this class, आओ देख लेते हैं एक बार शुरू से। ये बहुत बड़ा लेक्चर हो गया है तो मैं चाह नहीं रही थी। अच्छा ये वाला मैं आपको बता देती हूँ, ये डायग्राम आई थिंक छूट गया है। Now listen to me very carefully. Ovaries क्या करती हैं? एग्स और हार्मोन बनाती। क्लियर हो गया आज। फेलोपियन क्या ट्यूब क्या करता है? फेलोपियन ट्यूब जो है वो स्पर्म को रिसीव करता है और फर्टिलाइजेशन कराता है। कहाँ कराता है? एम्पुलरी इस्थमस जंक्शन में। यूट्रस क्या करता है? बेबी को इम्प्लांट करता है। Best site of implantation is the corpus part, ठीक है। सर्विक्स क्या करता है? ये फैलता है जब लेबर होना है, पर नहीं फैलता है जब नहीं, नहीं होना है। लेबर मतलब जब दर्द होता है, बच्चा पैदा होने वाला है, नहीं होना है तो ये क्लोज रहता है by the sphincter muscles. Vagina क्या करती है? ये बर्थ कैनाल, बर्थ करवाने में मदद करती है। पर एक्सटर्नल जेनिटेलिया और वेजिना के बारे में हम लोग नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। वेजिना एक ऐसा स्ट्रक्चर होता है जो कि हाईली एसिडिक एनवायरनमेंट का होता है, ठीक है। इवन सर्विक्स में एक और चीज जो मैं बताना चाह रही थी वो ये है, सर्विक्स की लाइनिंग, ध्यान से सुनना, सर्विक्स की जो लाइनिंग होती है, ये एक चीज छूट गई है वो बता देती हूँ। सर्विक्स की जो इंटरनल वो होता है, मतलब इंटरनल जो परत होती है, उसमें, उसमें stratified, stratified non keratinised epithelium पाया जाता है, ठीक है। नॉन केराटिनाइज्ड, केराटिनाइज्ड एपिथेलियम पाया जाता है। ये क्या है, ये हम वेजाइना में देखेंगे। नॉन केराटिनाइज्ड एपिथेलियम पाया जाता है। ये क्या है, ये सेम चीज जो अंदर वाला टिश्यू होता है वो ये है। ये टिश्यू क्या है, ये हमें वेजिना में सीखना है, ठीक है।
नाउ ये कहानी आपको क्लियर हो गई। So we have done so many things in the class, ठीक है। हमको ये समझ में आया कि Female Reproductive System के कितने पार्ट होते हैं। फिर हमने एक एक पार्ट को डील में बात की, ठीक है, किसके किसके बारे में, ओवरी समझ लिया, फेलोपियन ट्यूब समझ लिया, यूट्रस समझ लिया। अब एक्सटर्नल जेनिटेलिया, मेमोरी ग्लैंड, नहीं एक्सटर्नल जेनिटेलिया का अलग ही लेक्चर बनाऊंगी पूरा मैं, और फिर मेमोरी ग्लैंड का एक अलग लेक्चर बनाऊंगी, ठीक है। सो बच्चों आई होप कि ये कहानी जो मैंने आज आपको समझाई वो अच्छे से आपको समझ में आई। इस कहानी में कोई बहुत ज़्यादा चीज़ें टफ नहीं थी। आई होप ये लेक्चर थोड़ा सीरियस गया, क्योंकि Reproductive System में जो Female Reproductive System होता है वो थोड़ा थोड़ा कुंचम कुंचम जो है थोड़ा सा टफ होता है, ठीक है। मेल में कुछ नहीं है, फीमेल में टफ होता है। और फीमेल वैसे भी कितनी कॉम्प्लेक्स चीज़ है, आपको पता है। औरत एक ऐसी चीज़ है जिसकी मानसिकता और शरीर को समझ पाना बहुत ही डिफिकल्ट टास्क है। इसके साइक्लिक चेंजेस इतने होते हैं ना, इतने होते हैं, इतने होते हैं, कभी एंडोमेट्रियम मोटा हो गया, कभी छोटा हो गया, कभी पतला हो गया, कभी मेंस्ट्रुएशन हो रहा है, कभी नहीं हो रहा है, कभी हार्मोन कम है, कभी ज़्यादा है, तो ऐसे में बहुत प्रॉब्लम हो जाती है। इसीलिए किसी फीमेल की नेचर को देखकर उसको जज मत किया करो, समझ में आई बात। ये दे तो जब देखो तब गुस्साते ही रहते हैं, ये तो जब देखो तब हंसते रहते हैं, कभी दांत ही निकालते रहते हैं। कभी भी किसी फीमेल को देखकर उसके नेचर को जज मत करो ना, क्योंकि अगर आप उसके नेचर को जज कर रहे हो तो हो सकता है कि उसके अंदर कोई हार्मोनल प्रॉब्लम हो बच्चों, क्योंकि हर फीमेल को बहुत सारे, अ, चक्रों से होकर गुजरना पड़ता है, कुछ ना कुछ उनके शरीर में ऊपर नीचे लगा ही रहता है यार। तो अगर उसे बहुत गुस्सा आ रहा है तो ये आपको समझना होगा कि हो सकता है कि उसके मेंसेस आने वाले हो, हो सकता है कि वो बहुत मोटी हो रही हो तो थायराइड जो है उसका कम हो रहा हो, थायरॉक्सिन हार्मोन, और उसके मेंस्ट्रुएशन टाइम पे नहीं आ रहे तो हो सकता है थायराइड हार्मोन की कुछ गड़बड़ी हो, हो सकता है कि उसका बेबी बार बार एबॉर्ट हो रहा है तो प्रोजेस्टेरॉन की कमी है, ठीक है। तो कभी भी किसी फीमेल के मेंटल एंड फिजिकल स्टेटस पे, स्टेटस पे कमेंट करने से पहले मेरे ये सेंटेंस को याद रखना कि हो सकता है कोई हार्मोनल इंबैलेंस उनके शरीर पे चल रहा हो। आई होप कि जो कहानी मैंने आज आपको समझाई वो अच्छे से आपको समझ में आई, दिमाग में घुस गया कि नहीं घुस गया? नहीं घुसा, please let me know. See you in the next class with the cervix, with the vagina and the external genitalia. I will try my level best कि उसमें मेमोरी ग्लैंड भी करा दूं। This is all about the female reproductive part system part 1. See you in the next class. तब तक आप पढ़ते रहिए मेरे साथ। थैंक यू सो मच बच्चों एंड बाय बाय।